क्या है चैंदर को देखा क्या नहीं मैंने तो नहीं देखा उसे क्या हुआ है तो मैं पूल जाँगा राज से नहीं मगर तुमें आद रखो का यह लो क्या हुआ चंदू क्या हुआ चल्दी बोलो तेरी मा तुझे ढून रही है गर पे चल्दी बाग किसी से दरता नहीं है मा क्या इस डॉन को कोई नहीं पकड़ सकता जो काम बोलाता वो हो गया हां चंदर चंदर नहीं डॉन चंदू ठीक है पहले काम के पैसे दो यह लो पैसे पूरे है किन लो यह ले बस्ता पकड़ डॉन बस्ता खाली है तुने डॉन से गदारी की बंटी बंटी क्या हुआ मैं मर गया हूं पापा इसकी माने इसे कितनी बुरी तरह से मारा है आज तो तुम खिला दोगी दीदी पर कल जब होस्टेल जाओंगा तो वहां खाना कौन खिलाएगा तुम्हारी देखभाल करने के लिए हम कल से इस गाहों में नहीं रहेंगे पर क्यों कब सुधरेगा हां सुधर्जा वटना घर से निकाल दोंगे इन महाशे का नाम है भूचाल सिंग्ग काले कारोबार में कोई इनका हाथ नहीं पकड़ सकता खून खराबे करकर के इनोंने अपना बड़ा सामराज्य खड़ा कर लिया है नमस्ते भाई अगर आपने मुझे सपोर्ट नहीं किया तो डॉन नर्सिंग मुझे मार्क डालेगा जितना पैसा मांगोगे मैं दूंगा क्या बोला बे मुझे मांगी कीमत उसके पहले क्या बोला डॉन नर्सिंग्ग पूरे विश्व में भूचाल सिंग का एक ही दुश्मन है नर्सिंग जिसका सिक्का पूरे शहर में चलता है दोनों एक दूसरे को नीचा दिखाना चाहते हैं भूचाल नर्सिंग की हर चीज में नकल करता है फिर चाहे दात मांजने वाला मंजन हो या पूजा में इस्तिमाल की जाने वाली अगरबत्ती भूचाल वही अखबार पढ़ते हैं जो नर्सिंग पढ़ता है भले ही वो भाशा पले पढ़े या नहीं यहां तक कि दोनों की गारियों का मॉडल भी सेम है चुकि दील में नर्सिंग है भूचाल भी इसमें कूट पढ़ा है यह सोदा मेरे को मंजूर है उस नर्सिंग को धूल चटाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूं कितना वी बड़ा जोखिम क्यों ना हो अरे इसे अपने शेहर के फार्माउस मे लेकर जाओ देखते हैं नर्सिंग हमारा क्या उखाडता है बाबा बाद परिशान है कोई भी उनके चुंगल से इतनी आसानी से बच नहीं सकता यह हमारे मूँ पे तमाचा है मुझे उसका मरा हुआ मूँ देखना है बस दुग्वल भाई को जबान दी है तो काम हो आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजें आई यह तो गया भाई भाई भुचाल का फोन है स्पीकर पर डाल ठीक है ए नर्सिंग दुखकल से सुपारी लेकि तुने उसे टपकाने का सौधा किया है क्यों और मैंने उसे बचाने का सौधा किया है लाइफ में पहली बार मैं तुझे मात देने जा रहा हूँ आज के बाद होने वाली हर लड़ाई में मैं तुझे पच्छार दूँगा थूचटाऊंगा तुझे तुझे तुकितने भी हाथ पेर मार ले वो तो हो गया उड़न चूब अरे इसका मतलब वो भाग गया हमारे पैसे का क्या होगा अगर बिना पैसे में घर पर गया तो पापा पापा मुझे जिन्दा नहीं छोड़ेंगे नर्सिंग कोई भी काम अधूरा नहीं छोड़ता एक बार कह दिया काम हो जाएगा तो समझो काम पूरा हो गया वो रहा आपका शिकार मैंने अपना वादा पूरा किया क्यों मेरे कारना में की बदाईदे ने कि ने फोन किया तुझ मैं इतनी हिम्मत नहीं कि नर्सिंग को अपना वादा पूरा करने से रोख सके अब जो जटका मैं तुझे देने वाला हूँ भूचाल उससे तेरी आत्मा काप जाएगी मेरी? कैसे? जरा अपनी मुंडी लेफ्ट में तो घुमा तुने तो सिर्फ हेलिकॉप्टर के राएपर लिया था और मैंने पाइलट के साथ सेटिंग कर ली अगली बार मुझसे वो लजने की सोचना भी मत दमस्ते दुगल साब काम खत्म जो भी आपका नुकसान हुआ वो आपके पास दो दिन में भेजवा दूँगा और आप हमारे होने वाले समधी हैं आपके लिए तो कुछ भी करना मेरा फर्ज बनता है चले जल्दी मिलते हैं देखो जी जाजी चिंता जो है चिता समान होती है पहली बार थोड़ी ना आप मुखे बल गिरे हो हमारे घर के अंतर ही कोई भेदी चुपा हुआ है और उसने इसकी सूचना उसे दियोगी और वो इसी ने दियोगी अरे चुपकर मेरे उतरों में उठाता रख तो अरे बात करा तुम जैसे निकम्मों के साथ माय उसका कुछ नहीं बिगार सकता उसका गला मैं तभी काट सकता हूं कि मेरे पास को तेज हथियार हो हेलो कौन वार दल आप कर रहे है चम चमाता चंदू हो तो हो अलो? क्या? क्या? उसके चर क्या… अभन मुझ हमार चुप? सरकारी मुलाजिम के नाम पे धबा है हमें सो की हरीपती थी थी ना तुझे चालिस का छुट्टा नहीं बोल के टिकेड के पिच्छु लिग दिया जैसा अस्पताल में अपन पाइदा हुआ था वह भी चंदे के पाइसे से बना था इसलिए बंदे को चंदू बोलते है इसलिए पैसे देना भूल गया भी खुबस जैता है तुम मेंसे नहांकर कॉंड नहीं आए जहाना भूल गया किससे भेड करनी है यह एक बार चंदी पाइंट नहीं बोल सकता हूं लेकिन तहरे को कई से भूल सकता हूं मेरे लाव तुम शीघ्रव वापस कैसे आ गया है पंबाय में चगे का किराया बात महेंगा इसल अंदू भ्राता अचानक यहां क्यों आए डॉन का कोर्स करूंगा यह का होता है गली के हर कोपचे में होता है डॉन के कोर्स में 50% का डिसकाउंट है तेरे डॉन बनने का भूत अब तक उतरा नहीं है और वैसे तू था कहा इन सब में तू सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट यहां से भैस के टिबे में बैटकर मैं बंबाई गया खुर्ला टर्मिनल्स पे उतरती मेरा परण हो गया खुनी तो मैंने खुद को रगडी चाल में पाया देखा कि साक्षाद भाव मेरे सामने है भाव ने CCTV फूटेज में ही मेरे टैलेंट को परक लिया था और पहली किसका सीवन करोगे और तुम रम शर्बद और तु क्या लेगा बिना लेबल की अरे कुछ तो अपनी आउकाद का ख्याल रख मशूर डॉन यही पीते हैं यह कैसी अजीब फरमाईश कर रहा है इस शहर में काजुपाड़ा का नर सिंग और माधवपूर का भुचाल सिंग यही दो दल चलते हैं तू क्या करेगा दोरों में से किसी एक गेंग का चकनापन बनेगा और तू वह बनेगा कैसे टैलेंट पे अप उनके अंदर बहुत है आज जो बंदा 120 का शर्ट पेंट के बैट आए वह कल पठानी में नजर आएगा फिर क्या करेगा क्या लेंगे सर फोड़ने के लिए गुंड़ा दे सर यहां पे होने वाला राडा नाक पाड़ा और कांजी पाड़ा के भाईयों को सुनाई देना चाहिए सुन यहां पे थोड़ी दिर में मारा मारी होने वाली है तो कोपचे में घड़े रहकर मेरे भाईगिरी का वीडियो बना इसी वीडियो को पोस्ट करके मैं डॉन की पोस्ट पे बैट जाओंगा इसकी बात सुनके चार लोग कोमा में चले गए जा चार ग्लास मदिरा ला अरे आज फोन करके कल तक वालों को बुला लो वो पहले बड़े से बड़ा जूट पहलाने में व्यस्त है तेरा ये छोटा मोड़ा जूट पहलाने का समय नहीं है तुम लोगों की छोटी सोच की वज़ा से तुम लोग छोटे रहे गए हो मेरा ऐसा नहीं है मेरी नजर हमेशा बड़ी चीज़ पर होती है अरे लगाओ का फोन हेलो फ्री पब्लिक है कई ये कुछ भी निउस से बोल रहा है हां क्या मैं सरनव से बात कर रहा हूं हेलो बवासिर निउस बिना धूब के ये गौगल वाला कोन है सर वो कमिश्टर का सुपुतर है ची ची जोडी सुट नहीं करती है तू पटाएगा तू कल तक वाले याजी पहुचेंगे लाड़ी बाग कर रहे है अरे बापरे इससे पहले वो यहां पहुचे किसी को तोड भोड़ के फुट्टेश्टेया रखनी पड़ेगे लाइट्सो चोड़ा मुची अप्य बाग देख तू तू बहुत अच्छा था अब जरा तुझे भी चख़णूं यह बहुत खंडूसा सर्क खाता इससे खोलता हूं खुंगराले बाल इसे धोकर बदल देता हूं इसकी चाल इसे मारकर डेफिनिटली टॉन बनूंगा अरे जितनी लगी नहीं उतनी ओवरेक्टिंग कर रहा है जा बार करने वाला है बरफ लेके सेख ले एक केच्छवे के बाल अपनी हवास संभाल ए टेरी तारीफ बंदा तारीफ बाद में बताता है पहले दुश्मनों की मौत की तारीफ तै करता है अले बता तू कौने चिपकली के अंडे क्यों बे मगर मचके आखे निकाल के लगाई है क्या टेरी तारीफ पहले मैं बार्टेंडर का ही काम करता था नास्तिक हाइवे पे थो साल नव सारी में तेड़ साल अटिंडा में छे माईने फिर चेरा पुंजी की जंगलों में मैंने बक्रियां भी चराई खांदानी मजदूर हूँ शराब से दूर हूँ यह ले पकार पोजा और्लों अज प्यून से बार्टेंजी पहके अफरा अग कि आहा कि अ हुँळ॑ हुआ! कि अ कि अपरेटेंगे जिटारे जिए! झास ! अचछ याफ नाफ नह अ यौ हो हम हुआ है कर दो सार, इंडिया में आपके बेटे की किसी ने बहुत बुरी तरह दुलाई की है नमस्ते, दुगल साफ नार सिंग ये किस ने किया? किसी चंदू नाम के डॉन ने आपके बेटे की पिटाई की उसे ठिकाने लगाने के लिए मेरे आदमी उसे ढून रहे है आपका बेटा सिर्फ उसकी आवाज पहचान सकता है उसकी शकल नहीं बहुत जल्द में उसे ढून कर उसे खत्म कर दूँगा पहले प्रवीन को जल्दी से जल्दी यहां भेजो और बिना समय गवाए उस आदमी को मौत के घाट उतार दो समझ गया दुगगल साब नमस्ते महंगा पड़ेगा मेरे बेटे पे हाथ उठाना उस चंदू को महंगा पड़ेगा अभी अभी सूचना मिली है कि रेट्रो पब में हुई मारपीत का कारण कोई डॉन चंदू है डॉन चंदू ने जिसको पीटा उसका नाम है प्रवीन दुगगल और वो एक बड़े बिजनसमैन नवीन दुगगल को मारना सही था या गलत येस या नो लिखकर 50505 पर SMS करें देखा भाई बिना इलक्षन में खड़े तेरे दोस्को वोट मिल रहे हैं लोग हजारों वीडियो बनाने के बाद वायरों तू तो बिना वीडियो के वायरों और तो तो ठीक है पर देरे इस कारना में के बारे में जिसे मालुपढ़ना चीह था उसे पता चला तू नहीं मैंने बता दिया डीटेल में किसको बता दिया शेयर में किसके चर्चे है दॉन अर्सें किसले भूचाल से बाती तुन ऐसा उल्टा क्यूं किया अरे यार उड़ते हवाय जहाज पर कदम रखने से अच्छा है डूपती कष्टी में पैर रखूं आने दे उने तुम में हो तो ठीक है काड़ा पी लेना तुम लोग भी आ जाओ काश मैं चंदू की गर्फरिंड होती तो मैं आपने आपको बहुत खुश नसीब समझ दी मुझे वो बहुत पसंद है एक की दिन में इतना मशूर हो गया हो हो क्या मस्त चुना लगा है और दिवार पे महिलाओं की पेंटिंग भी वासता है दुगल के बेटे को क्यों धोया यह बात मैं भुचाल को बताऊंगा उनके चम्चों को ने क्या बात करता है यह मैं भुचाल हो हुजूर् गुस्ता की माफ भुचाल लाम सुनकर लगा आप साथाट फीट के होंगे आपका साइस तो इतना सा है प पेमेंट की खातिर मानना प्रोफेशन है तू अपना मता एमबिशन मैं डॉन बनना चाहता हूं डॉन बनने के लिए तू किसी को भी ठोक देगा क्या इसी को भी तेरे को भी ठोक सकता है यह गोडों को अस्ताबल में रखो उसको मारके मुझे फोन क्यों किया अब तेरे जैसे चप्रे को भाई अपने साथ रखेंगे मेरे को बता है कि तू भूचाल का बन्यान और जांगया इस्तरी करता है यारे यह एक ब्लेट तू कब से इस्तमाल कर रहा है ठोक दूगा बोबी नो नो कंट्रोल कंट्रोल तेरा दिमाग तेरी स्टाइल तेरा और तुझे ठोक के मैं दुगल का खास बन जाओंगा चैला भी हिलना मता है दुगल को लगा तो लगा तो भई नवस्तर दुगल जी बताओ क्यों फोन किया आप कही फायदे के लिए फोन किया दुगल साथ माना कि आपका डिपार्टमेंट नर्सिंग संभाल रहा है लेकिन मेरे जलवे क्या है वो सुनना चाहेंगे आपके सुपुत्तर को जिसने धोया वो मेरे सामने खड़ागा मार दो उसे अब ही फोन पर मुझे उसकी चीखें सुनाओ इसके बदले तुम्हें जो चाहिए मिलेगा मार गया मार दिया ना उसे पूरी तरह से शाबाश भूचाल आज के बाद से तुम भी मेरे लिए काम करोगे क्या चाहिए तुम्हें बताओ आपने क्या दिया वही काफी है और कुछ नहीं चाहिए आपके आशिरवादी मेरे लिए सब कुछ है ये तो सिर्फ एक नमूना है तो क्या पास अटाओ रे इसको अरे इसे क्यू माना इतने दिनों से खाता मेरा था से वा नर्सिंग की करता था इसलिए कम कर ढढ़ा दुगगल को यह जता दिये के उसके बेटें को दोने बाले को ठोक डाला अब तुम्हारे सपोर्ट से उस नर्सिंग की कबर थोट डालूंगा मतलब इस बे ρोजगार को वो भी फिक्स में अज से कुछ दिनों के लिए तुम डॉन चंदू नहीं हो सिर्फ चंदर मुझे मन्जूर नहीं आपकी गैंग में मत लो लेकिन नाम में नहीं बदलने वाला हूं तेरेको पोस्ट चाहिए के नाम चीह है दोनों चाहिए दोनों फोस्ट चाहिए तो कुछ के लिए नाम कुरुबान करना पड़ेगा कुछ पाउने के लिए कुछ खोना पड़ता है ओके लाल बाद्शा ठीक है वैसे भी नामे क्या रखा है एड्जेस कर रहेते हैं चलेगा ओके वैशकर यो चाहिए बोल देना आपके गॉगल्स चाहिए वो काई को क्योंकि उस पर दी लिखा है ना डी मतलब डॉन वह पाइप भी चाहिए उस पर डी का लिखा है मैं लिख लूँगा अगरो चलों के लिए कोईला भी खरीदना है चलो यह क्या भाई आप उसे अच्छे से जानते भी नहीं और उसे गैंग में शामिल कर लिया तुम लोग के दिमाग में भ देखा हुआ है देख अबे देखना है हाज उस भूजाल ने मुझे मादे ही दी जो शिकार मैं करने वाला था वो उसके हाथ लग गया यह अच्छी बात नहीं है भूजाल को इसके कीमत चुकानी ही पड़ेगी जो हुआ भूल जानते है मेरा पत्ता कट करके दुगल के अब की नजरों में मुझे नीचा गिराकर खुद को उंचा कर लिया भूजाल की इन हरकतों के पीछे किसका दिमाग है यह पता लगाना होगा यह तुमारा पासपोर्ट टिकेट कल जर्मनी के लिए निकलो जर्मनी आप महान है भाई पहला काम विदेशी वहां क्या करना है चोरी करने है ड्का डाला या मर्डार मैंने सब कोर्स किये बॉस इन में से कुछ भी नहीं करना प्र लँड-व करना प्रेम तो मैं आपसे करता हूँ न मैं वाईशा नहीं हो नरसिंग की बहान से करना हो जर्मनी में पड़ती है उसकी बहान उसकी जान है और वो खुद से ज्यादा उससे प्यार करता है, अब तू क्या कर उसकी बहन को पहले पटा, फिर उसके बाद उसको धोका दे, और सदमे से वो नर्सिंग खुद ही मर जाएगा, डॉन कैसे प्यार कर सकता है, मैं नहीं करूंगा, डॉन बनने के लिए कुछ भी करने को तयार थे, तो प्यार कर मैं क्या प्राब्ले में तुझे, मैंने बहुत से डॉन देखे जो गुलु-गुलु करते है, डॉन फिरोधी का फोन करता है, प्यार नहीं, क्या बात कर रहा है, डॉन का दिल नहीं है, डॉन ने प्यार किया था, बले वो डुप्लिकेट था, यह उपर किसको देखता है, इहां चला जाओंगा, लेकिन एक और टिकेट चाहिए, किसके लिए, डॉन कभी अकेला नहीं होता, वो दुखेला होता है, बॉबी, इसके सेटिंग करा देना, उस लड़की की इंफोर्मेशन इसके पास है, यह सब संभाल लेगा, ठीक है, अब हार, चलो, यह क्या जी जी इतने बड़े काम को अंजाम देने के लिए आपने इसको क्यों चुना, अब बैल की दूम कर टीवी पर नहीं देखा क्या, लड़कियां इसकी फैन है, तभी मेरी घंटी बाजी, ऐसी सेटिंग की है ना, नर्सिंग डिप्रेशन के मारे खुदकुशी कर लेगा, यह बोर् यही तो मितरता है, यही तो मितरता है, नर्सिंग के मैन, उसी कॉलेज में पढ़ती है, कॉलेज बाहर से इतना सुन्दर है, तो वो अंदर कितनी सुन्दर होगी, श्रीमान, हट जाओ ने दा कोवे का शिट गिरेगा, नहीं गिरेगा, कोवा शिट के लिए, लोग दुआय कोवे का शिट ला की ओता है, मुब बन्काट वो जो आ रही है, वही नर सिंग की बेहन है, वो उचलते बाल वाली गया, हाँ, इसका ड्रेसिंग सेंस तो मन भावन है, कमर 26 चेस पावन है, लाल काले भुरे, कितने रंगीन बालों की कन्याए है, एक से दो होने का मन कर रहा है, हाँ, पास में मंदिर है क्या, शादी है, ह बदबुदार, देख लिया, देखा, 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 उपर से नीचे तक देखा, आसपास वाली को भी देखा, फिर भी मन भरा नहीं है, सुनो, भुचाल भाई को पटाना आसान था, इसे नहीं, मैं सीतागिता की कसम खाता हूँ, जब तक इसे पटाना ही लेता, ना अप पूरा नहीं हुआ, तो भुचाल भाई, डबल वसूल चरेंगे, हम गरीबों के पास दो जोरी चट्डी की सेवा कुछ नहीं, वसूल क्या करेंगे, जान है ना, अरे यार बॉबी, उल्टी पैदा ही शेक, उल्टी बाते करता है, मैं ऐसा ही हूँ, एरी शकल पर ही भाय व जानता काम बिगड़ जाए, अच्छा जर्मन शेफ़र्ड, तेरी शेकल उस नसल से मिलती है, तो खुछ तो है ना, के तेरे दोस ने इतना अच्छा नामकरन किया, इसे स्वाइब करके उसे वाइब बनाता हूँ, क्या बात है दिप्स, आज तक सैकोलोजी में किसी को 95 पस किधर देख रहें, पता ही नहीं चलता है, आटिट्यूड में आजा, तोड़ी नली इंग्लिश बिंग्लिश बोलने की कोशिश, क्यार, इस विल में वड़ा पाव भर के मिलेगा, विल क्या तेरा बाप भरेगा, अरे काट दिया ना, उसने, तू तेरी वाली जूस कर ले, मिस्टर शेफ़र्ड, यहां 50,000 डॉलर का बर्गर तो मिलेगा ना, थोड़ा चुरन देना पड़ता है, यही देख रही है, चल नॉन एक्टर, एक्टिंग का टेलेंट दिखा दे, यही तेरा अंतिम निरणा है, एकदम सौ ठाका आउपर वाले की कसम, दिल रखने के जुट बोलता है, उसे देखकर मेरी प्यारवाली घंटी नहीं बचनी, मिस्ट कॉल देखे तो देख, अरे दिल की कटोरी में उसके नाम की दही तो जमनी चाहिए, मतलब लव से पहले प्यार, फिर बच्चे चार, इसके तो, सौरी, यह सच्चा अदमी है, तुम्हें नही बहेग जातिया, किसे ड्रामा है तो, यही है वो, यही है वो जिसने मुझे थोका दिया है, तुम्ही चंदू हो क्या, यह लड़की स्विसाइड करने जा रही थी, और यह कह रहे है कि तुम इसके पीछे पढ़े हो, हम तुमको अरेस्ट करने आए, मतलब वाह है, मेरा अब बूल, हम, सॉरी फॉर दो ट्रॉब, सुनिये, चंदू प्लीज, आ लव यू, आ रेली लव यू, पांच मिनिट का प्यार कर ले, पांच मिनिट में अगर नौ मेने की कस्टडी हो गई तो, इसकी फ्रेंज भी पीछे पढ़ी है, अभी यह पीछे पढ़ी है, तीन ब सॉरी, सॉरी हा, सॉरी, शी इस क्रेजी, मेडली मेरे प्यार में घिर गई है, कोई विलर की मेरे से प्यार में करना, वरना अच्छा नहीं होगा, सब से कटी हूँ मैं, चलो निकलते हैं, कैसे लगी आख्षिंग, वियूटिफुल, तुम इंडिया जरूर आना, तुमें सी शूट करना बाकी है, मा कसम, आज तो हो जाए दो दो राम, अरे, वो वापस आगया यार, जिप्ती, मैंने अपने मम्मी पापा से बात कर ली है, उन्हें भी तुम बहुत पसंद हो, मेरे चीमन का फैसा मेरे पापा नहीं, मैं खुद करती हूँ, अरे, बेचारा है वो, ब क्याफे में एक इंडियन लड़के ने यही बात कही थी, ऐसा लगता है कि तुम दोनों के विचार बहुत मिलते हैं, बकवास, बंद कर, मैं उसे घास डालने वालों में से बिलकुल नहीं हूँ, वो मेरे चकर काटता, बस पीछे वो अनारियल का पेड़े उसे काट कर गिर मेरे चुनाथीस भी कार कर ले, तेखती चाओ, वड़िया, नागिंचाल, सिल्की बाल, गोरी खाल, मॉडल मिल गई साइड से चलना, क्या राइड कम आँ, अरे असे लोग फ्रेम में आएंगे तो कैमरा खराब हो जाएगा, इसमें मत गुस जा पिंकी को हटा, अरे बाली के, कैमरा देकर उसमें खुषने की आदा छोड़ दो, साइड से भी तो जा सकती हो, हिंदी नहीं आती होगी, नो कैम वेलकम, वेलकम बैक, तो मेरी दी हुई चुनाथी तुम हार गई, इस लड़के का ध्यान कोई नहीं भड़का सकता, तो चलो, लेट्स को, हलो, एक्स्कूज मी, वेट, आई कम, मैं चंदु चंदु लाल, ऐसा लगते कि मैंने पहले आपको कहीं देखा है, नारियल तेल के मैं रोज लगाता हूँ, नारियल तेल की बॉडल, बॉटल पे से इनकी फोटो कई बार चीली है, मैं यहां पर कॉकरोच मारने वाले चौका एड करने आया हूँ, हाँ तो, मुझे अच्छे से कॉकरोच की तलाश है, मतलब लड़की की, कोई हो तो बताना, और कॉकरोच से अच्छे तुमारा क्या मतलब है, पॉड बार कॉकरोच है, मैरी के लिए टाइम नहीं है, बॉइ, कारला को कार में बिठा दें, पीछे बिठा हूँ यह आगे, आज जातो जातो, कम कारला, लेट्च को आइल, एल एक्स्रेंगो, तो तुम पीछे क्राउड में खडी मुझे लगता है, बोल्ड शुट करने के लिए इसमें कॉफिदेंस की कमी है, हलो, बहुत कॉफिदेंस है, अकर आप हमारा यह शुट कर देंगी, तो हमारी मैगजिन तो चल पड़ेंगे, क्यों बॉइ, लोग सारी पुस्तके भाड़ के सिर्फ हमारी मैगजिन पड़ा कर कल मैं ऑडिशन रख रहा हूं, साडी पहन के आना और रोल ले जाना, समझ मैं निया रहा है तू इसे पटा रहा है या उसे, अगर रेगिस्तान में मिनरल वाटर ना मिले, तो साधे पानी से काम चलाते हैं, गाई को पटाने के लिए, चारा डालना पढ़ता है मेरे दोस्त हाँ शायद, अरे मेरा मतलब अफकोर्स तुम सुंदर हो, उसने क्राउड वाली क्यूं कहा, अंजान आत्मे के बातों को दिल पे क्यों ले रही हो, और वैसे वे तुम इंडियन रस पे बिल्कुल अच्छी नहीं लगोगे, तो तुम क्या चाहती हो, उस कौकरुच वाले क के लिए मैं साडी पहने के लिए राजी हो जाऊं, अरे बाबा आज नहीं कल पहनने कल, भोल जाओ, ठीक है तो मैं ओडिशन दे दूगी, तुम ही पहन लो साडी, मुझे क्या, अरे, उस कम्या को तुन्हे कुछ ज्यादा ही बुरा भला बोल दिया है, मुझे नहीं लगता है, इसे पहने ही रखना है, जा जाओ, वेट फॉर मी, कपड़े समालने के लिए मुझे की बुलाती है, क्योंकि तु शकल से ही टेलर जैसा लगता है, ये तो बदा, तुझे क्यू लगता है कि वो आएगी, सुन गोचु, कैरम खेला है ना तु, क्वीन फॉकेट में डालन ये तो आ गई, मतलब क्वीन पॉकेट में गर गई, कवर क्वीन दोनों अपनी, गर्ल्स, गेट रड़ी, कम आओ, जाओ, पर देख सथा आओ, सब को प्रोफाल देने बोल, फ्रेम से जएधा लंबी है, नेक्स्ट, छुटी है, पतली है, कम इन, गेट आओ, पिली चिली, मजा नहीं आ रहा है, बॉड़ी में मास नहीं है, हट्डियां दिख रही है, हट्डियां, मॉडल है, गोश्ट की दुकान थोड़ी, इसको फ्रेमें आने दे, अच्छी लग रही है, कौन है ये, कौकरुच मॉडल मिल गई, इसे फाइनल करते है, लाइट चेकर, लाइट मेरी दोस्त है, अच्छा, तैंक्यो, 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 आप कितनी अच्छी है, हम ऐसी सुन्दर मॉडल चेगे थी, कल वाली बहुत ही फीकी और नक्चडी थी, सवाल ही नहीं है, हो ही नहीं सकते, नहीं मित्र वही है, जुप शेफ़र्ड, ठीक है, नहीं है, अरे सच किसी आर्टिस के पैसे खाने अच्छी बात नहीं है, अग्स्टा पैसे किस चीज़ के है, आपको तो पता है कि इंडस्ट्री में कोई कंवेंस नहीं देता, हम देते हैं, अब पांसो हजार से मेरी कंपनी कोई कोई फरक नहीं फरता, हाँ स्वीट, चक्कर देखो, बधाई और मुबारक दोनों हो, आप कोकरोच एड के लिए सिलेक्ट हो चुकी हो, पहले शूट कीजिए, पैसे की बात बात में करते हैं, एग्रिमेंट, यहां बुढ़ल आई है, क्यों नहीं, सवाल ही नहीं उठता, तुमारी इस घट्या एड में काम करने के लिए, यह तुम्हे खुश करने के लिए, मैं यह साड़ी बहन कर नहीं आई हूँ, बस तुम्हें दिखाना चाहती थी, और दिखा दिया, चलो चलते हैं, क्या परफोर्मेंस है, फस गया, यही सुपर मॉडल बनने की निशानी है, क्यों चमचे, मैंने कहा था ना, याद तो नहीं है, पर हाग आपको कैसे बता चला, अनुभाव मिस्टोपी, कैमरे के फ्रेम में आते आते कहीं है, मेरे दिल के फ्रेम में ना आजा, इस बात से डरती है, मैं आऊँगी, भूल जाओ, सबने मत दिखो काकरच, पहले दिन ऐसे ही अकड़ती है, सेकेंडे थोड़ा सा जुकती है, धर्ड हो सकते हूं, मैं मुर्गी नहीं हूं, तुम से प्यार करूँ, इतने बुरे दिन नहीं आए है, तो फिर एग्रिमेंट साइन करो, हाँ, यह, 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 बेवी, हमारा कॉंट्रेक्ट एक हफ्ते का है, इस एक हफ्ते में तुम मुझे आई लव यू बिल भी नहीं आएगा, हम लड़कें तुमारी जिंते कशिजन है, यह, बन में हस्र等 हि का है, औरद ऐख्ते किसी ने गोली मारी हैं से क्या हुआ भाई ये पांच दिन पहले माना था और पांच दिन पहले ही इसने मुझे भूचाल की यहां से गॉल किया था मतलब ये हमारा आदमी है ये बात भूचाल को पता लग गई उस दिन भूचाल ने इसे गोली मारी या फिर डॉन चंदू को ये बात पता लगाना ज़रूरी है उस डॉन चंदू के बारे में सब पता लगाओ उसका परिवार, उसके रिश्चेदार, उसके मित्र, उसकी पूरी कुंडली चाहिए मुझे आई दिप्ति, क्या हुआ, दिल का कंट्रोल खो दिया, अभी तो 24 गंटे भी पूरे नहीं हुए, मिसिंग मी बड़ बड़ मत करो बड़ बड़िया, आज मेरा जनम दिन है, पार्टी में पुलाने के लिए फोन किया है आपको जनम दिन की बहुत बहुत शुपकामना है, शुक्रिया और धनियवाद, जनम दिन की पार्टी मेंने आज शाम को रखी है, ठीक, आर्ट पचलिए, दोस्ती खाते में न, जो चाहे समझ लो, बाई, तुम्हारा बर्दे तो 6 नवेंबर को होता है, हाँ, पर मैं आज पार्टी देना चाहती हूँ, अच्छा, तुम्हारा प्लान कहा है वैसे, जाने से पहले उस चंदुलाल की सारी अकड़ निकालना चाहती हूँ, इसलिए ये नौटन की, मैं तैयार हूँ, सवारी कहां चली, कहां चली मतलब, तुमने आज पार्टी रखी है ना, ओ, कैसे पार्टी, कोई पार्टी वाटी नहीं है, तो फिर उस चंदु को क्यों बलाया है, उस चंदुलाल को मसा चुखाने के जाए, अब क्या कहोगी उसे, कुछ कहने की सरूरत नहीं, तुम्हारा प्लान कहा है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, अन देखा करना, जिससे उसे परिशानी होगी, उस कौकरिट का सर कुछलने का यही एक बड़ियत तरीका है, अब इस खेल में मैं ही जीतूंगी, देख लेना, अन देखा करो, दूर से तो देख सकते हैं न, जनम दिन किसका है, तुम्हारा, इसलिए, तुम मुझ बंद रखो, मैं सोने जा रही हूँ, अब आएगा मज़ा, लगता है वही आया है, अब क्या कहोगी उसे तुम, माफी मांग लूँगी, हद दे, यार, कौन है, यहां तो कोई नहीं है, दरसल बात यहां, मुझे क्षमा कर दीजे, मैं आपका अपराधी हूँ, वेरी सॉरी, सो सॉरी, अपराधी, और डबल सॉर क्यों, गल्ती मैंने कि इसलिए माफी मांग रहा हूँ, है ना बॉइ, आप आपी प्राष्चित करता है, अरे, ऐसी क्या गल्ती कर दी आपने, अरे, आपने इतने प्यार से पार्टी में बुलाया और हम नहीं आए, यह गलत नहीं है, आप नहीं आए थे, कल एक बड़े ब एक मिनिट, मैं भी आओ, लगता है उसने दिल पे ले लिया, हाँ, भई तो, बेवकूफ, बागल लड़की, उस कौकरोश से हार जाती है, सोच, इस बाँ कुछ अच्छा सोच, खुबसूरत फूल, एक कमसिन फूल के लिए, और तुम भी हमारे साथ घूमने चल रही हो ना आओंगी तो जंजट होगी, इसमें जंजट कैसी, आप आएंगी तो मज़ा आएगा, है ना बॉय, उनके साथ प्रोफेशनल संबंद है, आपके साथ पस्नल है, वो नहीं आएगी तो चलेगा, लेकिन आप नहीं आएगी तो ट्रिप कैंसल, ठीक है, तुमारे गाल इतने कैसे लग रहे हैं, मेक अप किया है या बात कुछ और है, श्रीमान चंदू, मैं टूर पर आऊंगी पर मेरी एक शर्थ है, मन्जूर है, मेरी इस सहली को भी साथ में लेना पड़ेगा, वरना ये एड कैंसल, इन्होंनों तो पहले ही टिकेट देदी है, कल सुबे, दस बज जब देखो, उसे छोड़कर तुम उसकी सहली को इतना महत्व क्यू देते हो, कुछ समझ में नहीं आया, ये दिमाग का खेल है, लड़की के दिमाग की वो तार छेड़ों की बराबर से सुर निखले, शायद वो इस गुरू के बारे में नहीं जानती, जिसकी बंसी की तान से सारी गोपियां जुम उठती है, दिल की मैं फिल में न जाने है, गालिब तुने क्या किया, आए, इसके आगे की लाइन मुझे याद नहीं, मतलब, मुझे को क्या मालूं, गालिब जी की याद आई, इसने बोल दिया, प्रेंट पकरनी है, तुम्हारी सीट यहाँ पर है मैं यहीं ठीक हूँ, अगर वहाँ बैठी तो हो सकता है, कि दिल का परिंदा मुझे देकर फरपडाने लगे, यहाँ हो, हमारे बॉस का दाम, चरस ऐसे शुरू नहीं होता, यह चुम्बक है, किसी को भी अपने पास खींच लेते हैं, तो बदूँगी, क्या तुने हार मान जो उसे इतना दूर बैठी हो, अब तो बाजी मेरे हाथ में है, मैंने पैतरा नंबर दो आजमाना शुरू कर दिया है, देखती चाओ, इस कौकरूच पर कि टाणू नाशक डालना शुरू कर दिया है, अब उचाल भाई, बोलिये, चंदू, काम कहां तक पहुचा, रेन का कार ऐसी कनफर्म हो जाएगा, वो सामने ही बैठी है, आहा, काम हो रहा है ना, एक हफते में काम हो जाएगा, क्या, तू कर पाएगा, एक्सपर्ट हूँ, चल फटा-फट काम कर दे, उस नर्सिंग को डाउट भी नहीं होना चाहिए, वो सब कुछ कुरेद के निकलने वाला आपको भाई भी है, और वो बहुत करोदीत रहते हैं, अपने भाई से बहुत डरती है, डरती है, उनको सिंग लगे हैं, क्या, वो क्या है, आई-पे-एस है वो, आई-पे-एस मतलब इंडिन पेट्रोल सर्वीस ही न, वो पूरी दुनिया को अपनी छूटी उंगली पर न ए गोचू, पेर अंदर कर, क्या मुंफली है यार, तिलकुत सही कह दिये तू, ये सीट बहुत नरम है, यहां तो बहुत काटे हैं, मैं कहां बैटू हूँ, यहां बैट चाहिए, आप ठीक तो है, आप हिंदी बोल रही है, आप भी इंडिन है क्या, इस अंधे की मदद करन के लिए मैं ऊपर वाले के हाद जोडता हूँ, आशिरवाद के लिए पैर पकड़ते हैं, कितना बदनसीव हूँ, मैं बाहर के नजारे भी नहीं देख पा रहा, अंदर के नजारे भी कुछ कम नहीं है, ओ नैंसुख, उपर नहीं इधर, हलो, जब हमें को या आपती नहीं चटरी, ये कैसा नाम है? ये उपनाम हमें हमारे दादा जी ने दिया है, वो कभी किसी को भीगते वे नहीं देख सकते थे, इसलिए हमने चटरी का बिजनिस खोल दिया और विवाह किससे करोगे? रेंकोट वाली से पूरे खांदान का चाहता यहीं कारने का इरादा है? नहीं, मैं तो यह घूमने आया था बिना विज्वल के घूमोगे? हाँ सर, आप लोग आखों से योरोप देखते हैं और मैं अपने मन से ये रूप देखता हूँ कितनी अच्छी बात है, आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा, उपर वाले ने आखों की रोश्नी नहीं दी है, लेकिन जो देखना है वो बराबर देख लेता हूँ आपके विचार कितने नेक है छत्री जी? इंडिया से योरोप बस में है या ट्रेन से? जेब में सिर्फ दसी रुपय थे, सोचा कि कुर्मूरा खा लेता हूँ, लेकिन जिस पुड़ी में वो बंदा था, वो योरोप की टिकेट निकली, मैं गरीब तो कभी अपना महला भी नहीं घूमा, और आज मैं योरोप के मेट्रो में बैठा हूँ, मैं लोकल ट्रेन में च्छत्रियां बेचकर अपना पेट पालता था, कभी बिक्ती तो कभी नहीं बिक्ती, ये तो सूपर वाले का आशिरवाद है मुझ पर, कि आज मैं ये दिन देख रहा हूँ, आपकी कहानी बहुत दुखत है, आप फिक्र मत कीजिए च्छत्री जी, इनके ट्रिप का पूर अच्छा, माता श्री, हेलो मा, मैं अच्छा हूँ मा, तुम कैसी हो, काम खतम होती ही आ जाओंगा, क्या कहा, शादी, तुम जिससे कहोगी उससे कर लूगा मा, कैसी चहिए, कैसी चहिए, ए जरा सुन, अरे पीछे खंटे बैट, चिपक कर बैटने क्यादत है, प्रिया जी मा, मैं एक फोटो भेज रहा हूँ, खूपसूरती में आधी भी हो तो चलेगा, कैसी लड़की नहीं चाहिए, एक मिनिट मा, दिप्ती जी, एक मिनिटा जरा ऐसी रही है, हिले मत, मा, एक और फोटो भेज रहा हूँ, ऐसी बंदर्या तो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, प प्रिया, यह तुमारी फ्रेंड इस तरह से नाराज क्यों होती है, लगता है तुमसे जलती है, प्रिया जी, आप सचमुछ इतनी सुंदर है, क्यो श्रीमान मन की आँखों से दिखाई नहीं दिया, दिखाई, दिखाई, प्लीज, आप लोग इनका मजाक बनाएए, चलिए अरे मेतर, यह नेतर ही नहीं है, मुझे भी पता है, तु बस देखते जा, मैं क्या करता हूँ, और दणपाओ इनको, अब इनको बाहर निकालो, सब उगलेंगे यह, एई, इस फोटो में जो आगे खड़ाई भूचाल ने चंदू को जरूर को बड़ा कांड करने के लिए विदेश बीजा है, और वो काम कुछ ऐसा है, जो उसके खास आदनी भी नहीं कर सकते पता लगाओ वो काम क्या है तू पोज मत दे नॉन एक्टर पिछे की सक कहा से आ जाते हैं यह उसका ध्यान रखना फिर से कौना है रहे वही है मित्र परफिले भालू पहले बीच वालू या था क्या बार बीच में आ रहा है बैटने के लिए जगार जाएगा यहां पर टिक के बैड़िया आओ के रेड़ी च्छत्री उदर प्रम के रहे हैं थोड़ा एटिट्यूर बहार में आओ जाने हो यह रंग आप में बहुत जचेगा फटाओ इसे यह वाला भी कुछ बुरा नहीं है सुनो नहीं पहन रही मुझे ऐसे वस्त्र पसंद नहीं मैं चाहता हो तुम हिंदू सनी वस्त्र पहनो मैं भी देशी पहनोंगी कॉंट्रांट बहार में जाये तुमारा कॉंट्रांट यह तो शुरू होते खत्म गया यह होते हैं यह पूरब है तो फो पश्चे में हाई मैं थैंक्यू तो बहुत यह अच्छी आरी है मेरे पेट में तो चूह दॉड़ यह गुल-गुल क्या है खाजूर गुल-गुल कब से हो गया क्यों नहीं खाना है यहां दो दिन तक खाने को कुछ नहीं मिलेगा ए तुखा ले रहे ने ने मैं खालेता हूं लेकिन खुश्बू से तो यहां पर तंदूरी है तू नसीब वाला है तुझे सूंगने तो मिल रहा है सुगन से ना रहा थो यह लोग मुझे ही बना रहें क्या महीं नहीं पता शटरी जी आप चीक तो है तो मुझे लेगी चुप रहा हो चंदू मेरा बैग चूरी हो गया हूं ना वैसे भी उस बैग में क्या था क्या था उसमें वह उस बैग में मेरी स्वर्गी माखा लॉकेट है मेरे पास मेरी मा की वो आखरे निशानी थी वो भी गई पर मा के प्यार को तुम क्या समझोगे तुम तुम प्यार को खेल समझते हो गुड़ी मोशन चिकन खाले वर ना मुर्गी उड़के भाग जाएगी मैं क्या करूं मुझी वो चाहिए अब क्या कर सकते हैं का सिदसि अचOOO क्या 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 मुझी वोल तुम्णनेद आत्सodor अफरी कि जा हूनी। हम şu ध टुम हून हम आत्स時 मेने ऐ लामी प्यार किया सकते ह। झाल मैं एए कुशचचचचचचerson हुआ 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 हु कि अपर आउट है इतिहास कवा है कि आजादी से लेके आज तक हम मर्द और तुम को इस्जद देते आये हैं लेकिन कुछ और तुम को इस्जद हजब नहीं होती सिगरेट तारू होटो से तुम लगाओ बदनाम हमें करो कि अपरेट वynn करवाओ कि शुम की कि अपरे में कि आतारू हग। कि अपरेटा है ऊव थение किवाओ रखाणिव फिर खाट पॉुँट य्याइश यूज़ker अर्भ और जाट यॉच लुण युज़क खाट बार तुम पागल हो गए हो यह हिंदुस्तान नहीं है यह भले हिंदुस्तान ना हो लेकिन मैं तो हिंदुस्तानी हूँ मा के नाम पे रिस्क लिया वरना लड़कियों की मदद नहीं करता जलपरी इडियट आंके सेख सकता हूं लेकिन छू नहीं सकता अरे चत्री जी आप यहां पर अकेले बैठे हैं क्या करूं अंधा हूं किसीना किसी के सहारी के जरूर्त पड़ती है आप लोग कहां चले गए अब ट्रेन भी गई अब क्या करेंगे इतर भाड़े पे गारी मिल इसलिए तो कहते हैं क्रोध इंसान का दुष्मन है अगर मैं उन सब को देख सकता ना तो उनकी आखे निकालकर में गोटियां खेलता वो तुमें देख लेते तो देश से बाहर निकाल देते ते तुम चछतर जी को कुछ मत बले आज कल की मौड़न ओरते सही मर्द पर नही कहीं आप तो वह गलत मर्द नहीं हो जा तो जा तो जा गाड़ी में पेट्रोल खतम हो गया इसलिए यहां पर आकर रुके हो फस गया तुमें कैसे पता चला मैंने सूंकर अंदाजा लगा लिया ओ आप किसे समझदार है च्छतरी जी प्रिया जी ओ क्या है न मुझे बहुत जोर की सुसु आई है तो क्या आप मेरी मदद करेंगी आजा मैं करा देता हूं आजा चेन अटक जाए तो खोल के देना घबराव मत फ्लच भी करूंगा वैसे भाई हम जा का रहा है तेरी सोच होटी है ना इसलिए सोचा ले लाया हूं चल कहीं भी कर ले हम बातरूम पहु च्छत्री अधूरा काम छोड़के काँ भाग रहे हो वह तो अच्छा हो कि मैं सही टाइम पर भाग गया वरना यह बस मेरी चटनी बना गर चली जाती तो वह वाला शौचा ले कैसा रहगा पुझे नहीं करना मैंने अपना मूर चेंज कर दिया है कली करूंगा प्रिया जी चंदू तुमरा हाँ बह रहा है हारे ठीक है ऐसे कैसी ठीक है मैं कुछ करती हो अरे देखो डोक्टर मत बोला ना शौत बहुत खून बहुत है कि इससे पकड़ो का सब देरी वजे से हुआ तुम बेकार में चिंता कर रही हो इतना खून बहुरा है तो चिंता तो होगी ना सिनो क्या हुआ चंदू कहीं और भी चोट लगी है आभार सफलता स्यादा दूर नहीं है जान बच जाएगी कर दो तो महिलाओ, अपना शूट हो चुका है, कल से अपने अपने रास्ते वाह, इस खुशी के मौके पर मैं आप सबको एक दावत देना चाहती हूँ हम दोनों को जो सुखी दावत दी थी, वैसी वाली क्या? नहीं, वैसी तो नहीं आज रात को आट बजी पक्का बाती होगी उपहार देना जरूरी है हाँ, बिलकुल ओ हाँ, खुश खबरी, इसके अंदर के अंधकार को उजाले में तब्दिल करने की दवाई मिल गई है हाँ, क्या सच्च में? अरे वाह, कुजी भी पेग रहा यह तो सच में अची खबर है, पर कैसे? इन मिर्चियों से, इसमें नेत्र प्रभा की शक्ती है इस मिर्चियों के रस में तेजाब की दो बुंदे मिलाकर नेत्र में डालने से उजाले का छट्र खुल जाता है आँकों में मिर्ची डालेगा, लग नहीं तो फेर नेक का में दिरी कैसी? लेकिन मेरे पास इलाज करवाने के लिए पैसे नहीं है यह फ्री ओफ कॉस्ट है यह बड़ा खुदार है, फ्री भी हजब नहीं होगा, इसलिए जबरदस्ति करनी पड़ेगा मैं डॉक्टर बनूँगा, आप नहीं बन गई देखिये, यह मेरी आँखों का सवाल है, मैं इस तरह से चांस नहीं ले सकता सी यू टाटा बाड़ा मेरा सालो कानुभावड है ऐसे ही बैठना, मिर्ची आखों में जाते वक्ट तूटनी नहीं चाहिए वर्ण जलेगी और अगर टूट गई तो उन्हें चूस के खाना पढ़ेगा नहीं चाहिए आखे प्लीज चाहिए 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 इसरा इनका चक्षु धको यंत्र निकालिए इसका टोपा काट यह तो ज्वाला मुखी है मैं समत कीज़ए करूंगा आखे चली जाएगी चाहिए रही वापस आएगी अरे पागली से हटा यहां से मेरी आखे सही सलामत है मैं देख सकता हूँ इनक्वाइरी कमीशन को सब शुरू से आखिर तक बताईए कहां से बता हूँ मैं कोई अंधा बंदा नहीं हूँ मेरी आखे टकाटक सब देख सकती है मन की आखों से देखता है मतलब उस दिन जब हम कबड़े बदर रहे था मुझे भी देखा था क्या लेकिन मैं पूरा नहीं देख पाया था अंधा कभी मेरे सामने प्रकट हुए ना तो ये मिर्चियां तुमें खिला दूँगी दिप्ति जी आपका ये मर्दाना रूप देखकर मैं अंदर से हिल गया चाहे विदेश में कितना भी घूम लो समय आने पर हिंदुस्तानी बनना ही पड़ता है ऐसी औरत रहना तो घर पर कभी नाकान पड़े आपने भारत देखा है ये वाट इस ये प्रॉब्लम नो प्रॉब्लम थस्टी को ड्रिंक है जादा माच्चिपक उसे गुप्त रोग है चल अच्छो अच्छो क्या ये ज़रूरी है कि तुम बीर पियो और हम लोग जूस पिये ये नरम रखो और कड़क लाओ ये क्या है सच उगलने की दवाई इसके अंदर चाते ही चाहे कितना भी बड़ा सूर्मा हो सच बोल ही देता है इससे चंदू को कुछ होगा तो नहीं दीपती क्यों उसकी चिंदा हो रही है कुछ भी मत बोल वो लंगूर मुझ पर लट्टू है पर इतनी आसानी से बोलेगा नहीं इसका जादू चलते ही सारा सच अपनिया बाहरा जाएगा अरे ग्रानमत भेंगी है इतने सारे ग्लास इतने सारे किसके लिए हमारा एक-एक से काम बन जाएगा लेकिन आजकल लड़किया जादा टली होती है टली होने के बाद एंजॉइ करेंगे तुम्हारे मीर तन्यवादम बोलो जाए महेश्माते अलगी जटका लगा असली सोम्रस श्रीमान चंदू आप ठीक तो है ना यह जब आपका दिल आज तक किसी लड़की पे नहीं आया या किसी ने घास नहीं डाली काभी वे लेकिया मेरे से कौन प्यार करेंगा चालीश पार कर लिया मैंने क्यों नक्षा मुक्ति के अंदर पास में आप चलते लिए तुझे बिल यह भरने वाली ना और जिसने आपको कहा ता वह कौन थी वह तो परड़ी आइटिस्ती कंवेंस पी मान गई वह क्या है ना बंबय में आदर श्नगर में यह कास्टिम डिरेक्टर है यह मित्र चलो आई यह मदा कर दो तेरा भांड़ा पूट रहा है इसले तो अच्छ अच्छिमान चल्दू अपने ऐसा क्यूं किया तुमने पाने के लिए ताकि तुम मेरी भूह कहा तुमें प्यार की कष्टि में बिटाने के लिए मैं गए रिनाले में उत्रा यह बता नारिवाई तुम तो दोस्ती कह रहे थे वो सब नोटंगी थी तुमने कान के बालिया जानबुच के निगाली थी क्या और मेरा बैक का चोरियो ना और वो मार पीट व एकदम रियल था हिरो वाला शौट ना दिखावा तुम्ने उसी दिन मुझे अपना दिल दिया और प्यार के शुरुआ थूए तुम इड्रामे बास मैं इड्रामे बास आजाओ मेरे पास मैं स चेच ओवीनिडी पर चिला कर गाऊंगा आई लाव यो आजसे तुमेरे वीवे और इसके भावी चलेगा समल कर मित्र दीपू इतना परिशान क्यों हो रही हो क्यों ना हूं उस कौकरुच को मेरे सच्चे दिल से चाहता तु जानती है ना वो भी तो तुम्हे सच्चे दि अजकर लड़कों वाला एडिया लड़किया आजमा रही है था लेकिन मैंने वह नहीं पिया तो सत्य बोलके सत्यादाश क्यों कर दिया उसने नाटक करके तुम्हें सारी सच्चाई बता दी अगर उसने तुम्हें धोका देना ही होता तो तुझसे ये सच हमेशे चुपा क मैं प्यार की इमारत पर धोके की सिमेंट नहीं चड़ाना चाहता है विश्वास करो वो तुमसे सच्चा प्यार करता है वो सच में बहुत अच्छा लड़का है अब उससे कहोगे क्या मन की बात अक्सर धोखा देने वाले नजरी चुराया करते हैं सच्ची महाबद करने वाले नहीं तुमने अपना हाली दिल तो कर रात को मुझसे बया कर दिया लेकिन मेरे दिल में क्या है वो मैं बता दू आई लव यू चंदू भाई भाई का है उपर चट पर है भाई क्या हुआ वो चंदू अरे वो डॉन चंदू कहां है कुछ पता चला पता चल गया भाई उस भुचाल ने आपकी बहन से प्रेम का नाटा करने के लिए उस चंदू को जर्मनी भेजा है किसी भी एरे गेरे के प्यार में पड़ जाए मेरी बहन ऐसी नहीं है वो नर्सिंग की बहन है छोड़ूँगा नहीं चंदू को ये खबर कहां से मिली तुझे भाई चाज के ठेके पे मैंने एक आदमी को ये बात करते वे सुना था भाई भूल करती भूचाल ने बहुत बड़ी भूल करती है उसने नर्सिंग को ललका रहा है उसने मेरी बहन मेरा गुरूर है मेरा गुरूर है मेरी बहन भूचाल मुझे नहीं जानता बहुत बड़ी कीमत चुकाएगा वो मैंने सुन रहे कि चंदू आपकी बेहन को लेकर शम्शाबाद पहुचने वाला है और वो भी कल के कल शम्शाबाद नहीं मैं उसे सीधा शम्शान पहुचा दूँगा जैसे ही चंदू बहार है उसे देखते ही वड़ा देना जाओ लिए चर्मान शेफ़र्ड यह नाम से फिदेस्न है इंदुस्तान ही जमिन पर लॉट आए लड़ी बाद भड़ी प्लेन से उतारने के पाद बी उसका मजा लेता है हुआ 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 पूरी बारात आ गई लेकिन दूला नहीं दिखा अरे आ गया दूला लेकिन दूला नहीं दिख रही है हुआ हुआ मेल तर्पक्र ये तो मेरी वैन है हुण्ड़ कानोस को किदरे वो किदरे मलुम करो हुआ नहीं उठाओंगा बिल्कुल नहीं उठाओंगा मेरा कुछ नहीं बिखाड सकता मैं बालपन से भूचाल भाई की सेवा कर रहा हूं पता है तुम्हें जो बोला वो सब किया और मुझे हटा के उस कल के आएवे चंदू को सर पे बढ़ा लिया इसलिए मेरी सटक गई अरे वो फोन नहीं उठा रहा है क्यों नहीं उठा रहा है क्यों नहीं उठा रहा है अब आएगा मजा कानी में अब भूचाल भाई उस चंदू की सारी डॉन गिरी निकाल देंगे और मेरा रास्ता साफ मैं फिर से उनका खास बन जाऊंगा अगर भूचाल को सच का पता चल गया तो अगर उनको पता चल भी गया तो मेरा कुछ नहीं बिगडेगा अलो कौन है बे क्रेडिट का नहीं चे रख फोन है मैं तरह बाप पूल रहा हो सुभागी दस बज गए और तो उठाया क्यों नहीं वो बात यह है ना कि जर्मनी का साफ सुत्रा खाना खाके तब यह थोड़ी बिगड गई है चिंता मत करिए अब इंडिया आ गया हो ना र बीगा श्चाय को आपके घरी लेकर आता हूं जो बोलता हूं वही कार हाँ थीक है जी जाजी आप ही उसको गोल कुन्दा क्यू ब्ला रिधि कि शाथ उथे विला कैसे किसको जगी पर क्या ने ने बटा आ वह तो घट पूरी के अल चारा कर रहा था हए था था इसी तरह ए पर आपको कभी कोई रोग नहीं होगा इसी को कहते है एंगर अजसे सब लोग एजिटेशन करना अजसे नहीं भया मेडिटेशन चलो घरम भजिया काते आँ नहीं भया मैं कुछ हेल दी खाऊंगी फ्रेंड्स के साथ ओके बाइब भया जिजा जी आपने चंदु का भी फोन और उसे वहां बुलाने के लिए कहा और चंदु ने इसे इतनी जल्दी वहां बुला भी लिया देखा वो चंदु कितनी पहुंची हुए चीज है अब मुह बन कर कितनी बास आ रही ही तिरे मुसे दात उन से दात चिल गए मेरे दीप्ति को किने पुछा आपने क्या सत्या नौशो चिल्लू भर पानी में डूब बरे कभी भलाता हो मैं सीरियल की बात कर रही हूं आप क्यों गुस्सा हो रहे हैं यह डेली सो बहु भी कभी बहन थी सीरियल में हीरो ने अपनी बहन का कहीं और चेकर चलवाया था यह लेक्ता की सीरियल देखना बंद कर बोला अब उसको सच बता देते हैं मुझे तो डर लग रहे है सच पता चला तो गए काम से क्या हुसर भुसर कर रहे हो जोर से बोलो तुम उसे गोलकॉंड़ फोट लेकर क्यों जा रहे हैं अरे उसे लेकर जाओ तो तुझे लेकर जाओ अगर नर सिंको इस बात का पता चल गया तब देखेंगे उसे पता चल गया है क्या कहा पता चल गया यह तुझे कैसे पता तुम भुचाल के लिए काम करते हो और उसके काम के लिए विदेश गे थे यह बात उसे पता है उसे यह सब किसने बताया हमने तुमने क्यों क्यों मतलब क्या उसने हम तीनों को बिना कि मेरे मुझ से सब सच निकल गया अब तु अपना मुझा नहीं लग सकते हैं माने बच्पन में बोला था इसके साथ मत रहे पुत्र एक दिन मरवाएगा तुझे वह आगया दिन जा रहा हूं मुझे कुछ नहीं सुनना रहा हूं क्या रहे कैसा लगा इंतजाम यह तुझे बहुत अच्छे से दोएंगे और साथ में स्त्री भी कर देंगे आज तुझे मिलवाता हूं आज अरे वाह मैंने इन्हें कहीं देखा है इसा बात में यहीं रुको भाईया जी भाईया स्ट्रीट डॉग यह मार कर आर्ति उतारेंगे यह आर्ति उतार कर मारेंगे चाहे कैसे भी मारे डॉन के लेवल की मौत होगी अपना नाम होगा क्या मनुश्य है मरते वक्त भी लेवल की बात कर रहा है उस दिन तरह फोन उठाने से पहले ब्लॉक कर दिया होता तो यह पीस असली गन है रहे जॉन बहुन गया तुझे सुना तु लड़कियों के साथ सेटिंग बहुत जल्दी कर लेता है यह हिलना बनका रहा है और क्यों बैच चिरकोट गाउं की बहुत याद आ रही है क्या अबैं पीछे क्या देख रहा है तेरे गाउं जाने के टिकट मैं यहीं से तुझे कंफर्म करके देता हूं और सिर्फ तुझे नहीं तेरे साथ साथ तेरे दोस्त को भी उपर भेजूंगा मैं रुक हमारा कुसूर के है अबैं चुप चुप तुमने मेरी बेहन को नहीं भधाया इसलिए अभी तक मेरे सामने जीवित खाड़े हो वरना वहीं एरपोर्ट पर मैं तुझे समात कर देता एक बात बता उस भूचाल की बेहन तेरे साथ क्या कर रही थी यानि भूचाल के धन से उसी की बेहन को बटा लिया मुझे भी अभी अभी पता चला मतलब अपनी मृत्यू उसके हाथ लिखी है चल वहीं चलते है मन ही मन में क्या खिचड़ी बेका रहे हो तुम दो रहो अतारो मैं यहां डॉन मन ने आया हूँ आपका नाम सुना था आपका बहुत बड़ा फैन हूँ लेकिन उसके नौकरी की ताकि मैं आपकी गैंग में शामिल हो सब उसके गैंग भी मैंने आपके लिए जॉइन की ताकि वहां सबकुछ उगलवालू और यहां पर उल्टी कर दूँ बीच में मत आरे उसने मुझे आपकी बेहन को पटाने कहा तुरी इतनी हिमात नी मेरी बेहन को पटाने की बात कर रहा अरे अगर यह का मैं नहीं करता तो कोई और करता लेकिन यह जोगिम मैंने आपके लिए लिया अगर उसको क्या बताया बताया कि आपकी बेहन के साथ टाका भीड़ा है तुने मुझे बेवकूफ समझा है जो तो कुछ भी बोलेगा और मैं उसे मान लूँगा यह किन नहीं है तो बेहन से पूछे वो आपको सच बताएगी और सच के सिवा कुछ नहीं बताएगी बेहन के मुझे सुन लूँगा तो विश्वास भी होगा और नाटा के जारी रहेगा आप इसकी बातों में मताये इस महीने की 22 तारीक को दुगल सहब के बेटे के साथ मेरी बेहन की शादी है उसे दिन में तुम्हारी शादी भी करवाओंगा वो भुचाल अगर मुझ पर वार करता तो चल जाता लेकिन उसने मेरे परिवार पर वार किया मेरे परिवार पर हाथ डालने का अंजाम क्या होता है उसे पता चलना चाहिए 22 तारीक को शादी, मतलब सिर्फ 10 दिवस बचा है उसे मंडब तक खिचने के लिए आपकी बेहन चुम्बक का काम करेगी क्या मतलब? आपकी बेहन उसकी सहेली है न वो उसे यहा लाएगी ए बोलना रहे हाँ, जब सहेली लड़की के कान भरती है तो वो हर बात मान लेती है और इतना ही नहीं भुचाल सिंग ने आपकी बेहन को मुझे पटाने को कहा कहा कि उसे बगीचा दिखा और फुल खिला लेकिन मैंने इसा नहीं किया अगर सिर्फ मदद की बात है तो ठीक है लेकिन अगर कोई ऐसी वैसी हरकत की तो तेरी मुंडी काट कर बीच बाजार में उसके साथ फुटबॉल खेलूँगा आपकी बेहन मेरी राखी बेहन मैं जुट बोलू तो आप मर जाए सर ए समझा ना हाँ और आपके सारे आदमी भी एक बात सब नोट कर लो आज से चंदू मेरा खास आदमी है सर आपसे उपर मेरी पोस्ट होगी ना दस साल से मुझे ये नहीं बता कि मैं यहां क्या कर रहा हूँ और तुम्हें दस मिनिट में जानना है कि तुम क्या करोगे चुपे देख चंदू तेरा काम देखकर जल्दी मैं तुझे तेरी पोस्ट दे दीगा फिलहाल आज और अभी से तुम मेरी बहन के बोडिगाड जाओ धन्यवादम भाई भाई अगर दुगल साब को पता चल गया तो हमारी मिर्तियों पक्की है अबे तु अपनी तरह मुझे भी कमकल समझता है क्या भुचाल की बेहन के साथ इसकी शादी करवा कर मैं भुचाल को पागल कर दूँगा चंदु को भुचाल ने नहीं मारा ये बात दुगल साहब को पता चल जाएगी और तब मैं इसे मार कर दुगल साहब की नज़रों में हीरो बन जाऊँगा मैं इस शादी के लिए बिल्कुल भी तयार नहीं हूँ ये बात तो अपने भाई से मैं नहीं कह सकती इसलिए तो आप से कह रहे है तो इस सुपारी की जगह इसमें वो तेरी गर्दन रखेगा मुझे शमा कर दे दादी मा दादी मा ये जीवन में कौन साना नया चिकर शुरू हो गया उस बावीन अपने को सही लड़ी थी क्या या फिर देखने में अपने से गल्ती हो गई अरे जिससे भी गल्ती होनीती हो अब यह सोचो इस गल्ती को सुधार कैसे कियो कौन किसके साथ गतल रहा समझ अरे बड़े से बड़ा गेम क्यों ना हो मेरे को कोई टेंशन नहीं दोनों मेरे हाथ में चंदू कई इसने मेरी बाते सुन तो नहीं ली वो कहें कि मैं जादा जोर से बोलता हूँ ना हाई प्रिया अच्छी लग रही हो चंदू तुम यहां कैसे आए चल के आगया तुम मेरे भाई को जानते नहीं हो अरे उन्होंने तो मुझे अपनी गैंग में रख लिया है क्या कहा तु तो मुझ से प्रियम तो फिर दीपु से अच्छी तुमने ऐसा विचार कैसे किया पहले दिन से मेरी नजर तुम पर गड़ी हुई थी और तुमारी नजर इसके कैमरे पे थी इसलिए गड़बड हुई कैमरे की जूम लेंस से मैं हमेशा तुम्हें निहारता था इसने कई नहीं ही लुशुँष पार पकड़ा क्योंभें हाँ धर भगड़ा था झाल पकड़ा जिर्फ तुमने जान कि फूख्झार्क देखने के लिए मैं तुम। मुझे अपने जान की परवा नहीं तुमारी जान के परवा और मुझे कुछ में नेंकिये है तुम मेरी इसक्र मुझे थोड़ा टाइम दो प्लीज थोड़ा नहीं पूरा लो तब तक हम गहरे दोस्त बन सकते हैं हाँ ठीक है तो फिर चलो गोलकुंडा किल्ला वहां किस लिए आत्मात्या करने के लिए अरे तु जानता है न पगले वो सुमसा निलाका है वहां कोई आता जाता नहीं है ब मैं चंदू की साथ बाहर जा रही हूँ ठीक है बेटा ए चंदू हाँ बस मैंने जो कहा था वो तुझ अच्छी तरह याद है ना मैं हूना बेफिकर रहा हो जाओ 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 प्रिया तुमसे एक दरख्वास्त है डिपति को इस बात से महरूम रखना वरना वो तुम अपने रूम में जाओ मैं पीछे से आता हूँ ठीक है अब घतार क्या किया तुने नर्सिंग के बहन के बदले तुने मेरी भेन को उसको दिखा दिया अरे आज शूस क्यों पहरे गलती नहीं है आप हमेशा नर्सिंग से बराबरी करते हो वो जो करेगा आप महीं करे किया होता तो यह दिन देखना नहीं पड़ता एक नंबर का निकम माय तू बस यही तानिस देते रहते हैं आपको साबिद करने के लिए जीवन में एक मौका तो मेरे सिर्फ कपड़े डीले अंदर से टाइटू तो फिर डेमो दिखा आज तू खुपची में आप आप पस म चुचा आज मेरा निशाना खाली नहीं जाएगा अरे यह तो नर्सिंग की बैं को संग लेकर आट चलाव तो भाई यह मेरी बैंन नहीं है अच्छा गोल कॉंड़ा में तो कॉंसे कॉंड़ा में अनकॉंड़ा मैं भी गोलकुंडा नहीं हूं मैं कुछ जरूरी काम से किदर गया हूं चार मिनार गया हूं पथरों के बीच मेरी मा की आत्मा है मा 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 यह लाल जोडे वाली तेरी बाहू है अच्छी लगे तो जवाब दे मा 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 हेलो हेलो अच्छा तु बाद में जवाब देगी ठीक है इसको क्या चूरंदू लगता है गई यारा यह बहते हश्रुधारा चंदू तुम मुझसे इ मेरा इतना साथ दिया, इसलिए धन्यवाद, आज मेरी कामना पुरी हुई क्या बुचाल बाई, कितना इंतजार किया, इधर उधर भटक रहे थे, आकर देखना चाहिए था तुने किसको लपटाया, जिसको इसने दिखाया, नर्सिंग की बेंड को, एरपोर्ट पर दूसरी वाली के साथ कैसे आया, वो बंदर या, उसके जैसी बकवास और घमंडी लड़की मैंने आज तक नहीं देखी, बहुत हो गया, क्या गलत बुला मैंने, दुनिया की सारी यह शुब समाचार पहले क्यों नहीं दिया, आदरणिय अदिप्ती, इनकी बहने, यह मुझे क्यों नहीं बताया, कुछ बत बोल, यह बात पहले बताई होती, तो काम चल्दी हो जाता, हनुमान जी की कसम, आपसे जूट नहीं कहूंगा, आपकी बहन की सुंदरता, उसकी नीली आखें, उसके खुबसूरत गाल, मुलायम रेश्मी बाल, लटकती मटकती चाल, भाई, सब आप से मिलिये, तुझे पहले बताना चेटा, सब तेरी गलती है, भाई, मुझे आपका कुछ नहीं सुना, आप मेरी बात सुनिये, भाई, सुन, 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 तुने असल मे जिसको पटाया है, वो नर्सिंग की बहनी है ना, आपको संदेह है क्या, संदेह नहीं है, लेकिन थोड़ा सा शक है, संदेह कैसे दूर करूं, फोन करके, उसे बोलो, फोन पे प्यार का इजहार कर दे, ओ, इतना ही, स्पीकर अन करो, हाई चंदू, नमस्ते, बोलो, मैंने आई प्रेम्यू कहा था, उसका अनुवाद किया, कुछ बातें बोली नहीं जाती है, उन्हें समझना पड़ता है, कुछ लोगों को बोले बिना समझ में नहीं आता है, आई प्रेम्यू, सुन लिया, किस से बात कर रहे हो, मेरी अंतर आत्मा से प्रिया, एक बार और, एक ब अगर अभी भी आपको संदे है, तो मेरे कले का ना पने लो, बनवालो छूरा, मतलब चंदू, इस शकुनी की बातों में आकर, मैंने युदिष्टिर पे शक किया, ऐसे लोगों को पागार देने से अच्छा है, मुझे दीजिए, छोड़िए, काम की बात सुनिए, उस नर सिंग गिर जाएगा, और फिर वो भागल हो जाएगा, वो मेरे साथ क्यों भागेगी, मैं इतना खूबसरत थोड़ी ना हूँ, अबे I love you बोला ना अभी तेरे को, मुझे आपकी बहन चाहिए होगी, हाले, क्या बोलना तू? अरे वो उसे लाएगी न, तुमारी बहन और वो पहले रूम पाटनर थे, ये क्या बाकरा है वे तू? आप नहीं समझे ना, समझाता हूँ, एक करम और गोटिला, ये लाल, आपके शत्रू की बहन, ये सफेद वाली, आपकी बहन, रानी के लिए कवर लेना पड़ता है, लेना पड़ता है, तो मुझे एक बात नर सिंकी, और सफेद, मेरी, विजयी भवा, तू तो जीत गया, प्राणेश्वरी, दिन में कैसे याद सताई, चंदू, कहा हो तुम, बूद सावार हो गया, उसके उपर, तुमसे मिलने को दिल चाहता है, उतावली मत हो, तुमारी बहन का कक्ष का है, तुमारी बहन का कक् हम दोनों का राज राजी रहेगा, कितने दिनों बार मुझे बाहू बली की तलवार मिली है, तुम तक पहुंचने के लिए मुझे कितनी सीडियां चड़नी बढ़ रहे है, अब रहने भी दो चंदू, इंडिया आने के बाद तुम अपने प्यार को तु भूली गए, उन से बाहर निकल चुका हूँ, तुमने इस घर में प्रविश कैसे किया, जब दिल के अंदर आ गया, तो यहां गौन सी बड़ी बात है, सौरी चंदू, मेरा भाई को ऐसा बड़ा तीस मार खातो है ने, इसलिए मैंने उसके बारे में नहीं बताया, तुमने मेरे भाई को क्या बताया, चंदू? तुम्हें पाने के लिए जान जोखी में डाली है, मैं तुम्हारे भाई के गैंग में शामिल हो गया हूँ, गैंग में? पर तुम तो अच्छी फोटोग्राफर हो, पर इतना बड़ा रिस्कियों? क्योंकि आए प्रेमियों, तुम्हें पाने के लि नहीं नहीं, बदन पे पांच्छे जगा बना हुआ है, एक तरह से ये मेरा आईडी काड है, करम पानी में अद्रक डालो तो होता है काडा, आप उनके साथ पंगालो तो होता है राडा हाँ, बोलो भुचाल सिंग, सर को फोन दो बात करनी है, नहीं दे सकता, योगांडा के प्रेसिडेंट हूलाला के साथ वारतालाप कर रहे है, हूलाला सर, आपसे आपके देश में पिन से लेकर प्लेन तक सारा सामान मैं ही एक्सपोर्ट करूँगा, मुनाफे का 20 प्रतिश परना यह आपके साथ सौधा नहीं करेंगे, नहीं, नहीं, एक टका भी नहीं बढ़ाऊंगा, क्या हुआ, भुचाल का फोन है, कुछ बात करनी है, भुचाल, एक्स्क्यूज मी, हाँ, भुचाल, बोलो क्या बात है, उस नर्सिंग की भहन से आपने अपने बेटी की शाद हो जाएगा, एक मिन, एक मिन, मैं अपने आदमी को भेजता हूं, तुम साबित करके दिखाओ, ठीक है, जंट यादा नंटा ही दंटा हैंगे, एक मिन, एक मिन, हंटम, कुंटू, जंटा नंटा ही मंटा ना रहन है, तेरी बात चल रहे हैं, और कभसे बगबग किये जा रह लाश अंदर ही है ठिकाने लगा देना तेरी चाल के हिसाब से चल रहा हूं उसने क्या कहा वो कह रहा था अपने पंटर लोग को भेज रहा हूं आने दो वर्माला से स्वागत करेंगे ऐसे भी मेरे जीजा जी पूरा टाइम तो फ्री बेठे रहे हैं उसके सामने नर्सिंग क वेरी लाइफ बना दी मैं तो उससे पाताल में भुसाना चाहता था लेकिन तुने तो नर्क लोग का प्लान बना दिया है यह तुम पे बहुत जच रहा है इनमें से तुम्हें जो पसंद है ले लो तो फिर मैं यह सब लोगी इन्हें बीचने पर अच्छा दा मिलेगा ना भाई आसे भाई भी दोने की ज़रुवत नहीं है, मैं उने संभाल लूँगा, देखो तोन भाई, आपने ठीक से सुना तो नहीं न, कि हमने क्या कहा, अरे बहना ये क्या दे दिया है मुझे, इसे कान में लगाओ तू किसी की बाद सुना ही नहीं देती, येलो, तुम ही संभ परिष्टा हूँ, चल तू, आँ मेरे साथ, आँ इधरा, चंदू, जो काम मैंने तुझे करने के लिए था वो हो रहा है ना, हो जाएगा, कारिया गति पर है, कुई आये है, कौन है, श्री निवास रेड़ी, ये चोट कैसे लगी, कोई एक्सिरेंट हुआ क्या, नहीं भा हाँ, जादे क्या मैटर है, भाई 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 ये सुपारी मुझे दो भाई, अपनी बॉड़ी पे दो चरवार खाके मैं भी डॉन लोगों में अपना नाम लिखवाना चाता हूँ, क्या कहा, यहाँ कोई मजाक नहीं चल रहा, एक बार उसे देख लिया ना, तो वह आज आके तुमारी सारी आक्टिंग धरी की धरी रह जाएगी, सबान को लगाम दे, आज विजय दिनाना चान मुड में है, मैं आज कर हैके हुए पैसे उठा लेता हूँ, क्यूंकि आज कल कड़की चल रही है, पहले उस आदमी को लेकर आओ जिसने मेरे हाथ पर लिखा, क पैलो का रिमिक्स कैसा लगा भाई? अरे यार मारधाल के लिए अक्टिं की क्या जरूरात, इसको तो एक लाइन बोला भी नहीं आता है, वैसे चंदू, मान गया तुछ, तेरे अंदर फायर है, फीरा है तो, वह बिर्जू जब तक तेरे पैरों पर गर कर अपनी जान की भ हम नर्सिंग भाई की आदमी है, बिर्जू से बात कर नहीं है, जाओ, इस पर हस्ताशन लेकर आओ, और जा कर उससे कहना मुझ से, कौन अब है तू, टॉन, टॉन तेरा बाब, डरा के लिए तू, लो शुरू होगे इसकी नोटन की, नाम जो भी हो, काम बता, तुने श्री निवास को धोका दिया, ये नया एग्रिमेंट है, अस्ताक्षर कर, पांच प्रतिशत तेरा, पिच्चानवे श्री निवास का, क्या बोलता है, पिच्चानवे प्रतिशत दो, लगता है ये हमें कुछ हलके मिले रहे है, इंग बर कह दिया ना, पैसे नहीं मि पैसे चाहिए, बहुत बीमार है, इलाज में हुआ तो वो मर जाएगी, अरे भाई, अरे ये पैसे मांग रही तो दे क्यों नहीं देते, तुझे इलाज के लिए पैसे चाहिए, मालिक, दे दूँगा, पहले यहां आकर बैठ, तु जितने राकम मांगेगी ना, मैं उतने तुझा, आओ, यहां बैठ, भाईले मेरे से वाड़ता लब कर, एई, चप, आओ ना, जाओ जाओ, मालिक तुम पर पैसो की बारिश करतीगे, जाओ ना, जाओ बैठो, यह तेरी बेटी समान है, इस पेचारी की मज़तूरी को मजबरी मत बना, अकाट किसी और को देखा, म तुलिय में चलाना, एई, तमान चे लेलो, अगर तुन्हे साइन नहीं किया, तो इनी सलियों के बीच तुझे डाल कर, तेरा RCC कॉलम बना दूँगा, चल, हस्ताक्षरकार, यह ले आरे, आना रहा हूँ, हस्ताक्षरकार, चल, ए, चलो रहे, कोई आगे नहीं आएगा, बहन तुम भी चलो, उसे साथ मतलो, अपना काम हो गया, मैंने इसे बहन माना, यह भी चलेगी, लेकिन क्यों, स्यादा सोचो मन, ए बिर्जो, अपना काम तो हो गया, इससे हमारा कोई वास्ता नहीं, इसके साथ जो करना है कर, ए च करना है मानि आगे हो ओभ हो हो ओभ हो गया, वेकिन क्यों आगे है अज़ा, यह जो कर ढगे है इससाथ जो कर वास्ता नहीं, तो कर दो कर दो करकाशी है! यहisu करते है अदिएी सात Алव都 कर दो палका चुहुझ हैं। संदिए। छयत देस म Fellows Lgrounds क्षी जिएका दो से वार प्रोम व्रोम प्रोम से व्रिैंक कर दूम कर दिएुड़ me अ कर दया है कर दोँ आर आर... स chilled कर दोँ कि अ कर दो गाने याराँ अskSi चलो मेरे साथ आपका बहुत आभार भाया रक्षा बंदन में आऊंगा अच्छा अलो एक गंडे में आ रहा हूं ओके कि मत्रों मेटी जुब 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 मा यही पो भाया है जिसने मुझे बचाया अधने बाद बेटा तुम्हारा योग्कार में कैसे चुका पाऊंगी ऐसा मत को मा यह पैसे रोखो नहीं बहुत नहीं बेटा हम यह पैसे नहीं ले सकते लक्षमी दे रहा हूं ले लो बालू मती मेरा कान छोड़ चंदू तु चंदू है ना दौन चंदू मुझे ख्षमा कर दे मेरे कारण तु घर छोड़कर चला गया और इस सब्से तेरे पिताजी भी चल बसे चलो मा कहां आज से तुम लोग मेरे साथ रहोगे रुक जाओ ममी ने आपको अंदर आने से मना किया है तुमारे साथ खेलने के लिए दादी को लाया हूं दादी बंटी ममी का है अंदर है आप लोग मेरे साथ रोज खेलोगे ना कितना प्यारा बच्चा है बिल्कुल चंदु का बच्पन है आईये बैठिये वही रोको इतने दिन तुम कहां थे अरे मेरी बात तो सुनों क्या सुनों पहले तुम बहा निकलो हम दोनों को इस घर में अकेला छोड़कर कहां जाते हो तुम अचानक प्रकट होते हो अचानक गायव हो जाते हो यह चल क्या रहा है अरे मेरी बात तो सुनों हम बात में जगड़ा करेंगे पहले मेरी मा और भेन से मिला तुम्हारी मा भी सोच रहा हूं और वो नर्सिंग भी वहां नहीं आया था कहीं कोई नया कभुतर तो शामिल नहीं हुआ है बता नहीं कुछ बिर्जु तुम्हारा काम मेरा शेर जरूर कर देगा बॉबी ठीक है भाई काम हो जाएगा तू नहीं अब है चंदू को बुला ले ए चंदू को मुझे तो लगा ये काम आप मुझे सौंपेंगे शेर और गदेगेश में कोई फारक होता है कि नहीं और बॉबी तुमरी आप ये स्वेद तो लिए खंदू काम मान वाया उंहारा है मेरा शेर्ट अब तुम्हारी नईया पार हो जाएगी बिर्जू चंदू, नर्सिंग के किसी आदमी ने इसकी बहुत धुलाई की है कौन है पता करके इसका मेटर सॉल्फ कर दे किसने फोड़ा तेरे को बोल किसने मारा बोलेगा या तुझे मैं मारूं तुम्हे जिसे दोया वो कैसा दिखता है अरे इसकी तो फट रही है क्या करें अरे चुप रहेगा तो पता कैसे चलेगा ने, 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 मुझे किसी में निवा रहा है अरे पूरा मेटर बताया नहीं भाग रहा है अरे बावी ऐसे अत्रंगी लोग को छोड़के तुझे कोई मिलता नहीं है क्या अरे जीजू वह बिचारा बिर्जू या पैसे भूल गया उसे द्याओं क्या ये तेरी ड्रामा क्विन बहिन को देके आजा तेरे जैसे हाथी को पालने के काम आएंगे इस शेर के सारे शंशान फुलो चुके हैं अगर तुझे मार दिया तो जलने के लिए जगा नहीं मिलेगी और अगर जगा मेले तो लकडिया नहीं मिलेंगी और अगर लकडिया मेली तो तेल नहीं मिलेगा इसलिए भलाईसी में है, कि निकल ले हम किसको लेने आये है दुगल साब का आदमी आ रहा है और उसके साथ उनका बेटा भी आ रहा है क्यों आ रहा है लेकिन? वो यहाँ पर शादी के तयारी करने आ रहा है दुगल साब को अपने बेटे से ज़्यादा उसी आदमी पर विश्वास है, दूगल साब का बेटा है, और वो उसके साथ कौन है, लगता है, ये दूगल साब का आदमी है, हाँ, हम रोगे, बस रेपट परे, हाँ, ठीक, सर, विश्वास, पहुंच गए, अभी नहीं सर, आटमेटिक सीधी पर हो, लास्ट टेप, उतर र दिखने में बहुत सुन्दर है, आप कहें तो चश्मा उतार के आँख मार दू, ये सब मुझे क्यों बता रहे हो, आप ही ने फरमाया था, हर मिनिट की सूचना देते रहना, ये सूचना मुझे नहीं चाहिए, लड़के की जानकारी दो, नर्सिंग की बेहन किस से प्यार क यही है क्या, मैं हूँ कालिया, नर्सिंग भाई का दाइना हाथ, पगल खुझा आया है क्या, मेरी हरकते कुटो वाली है, नाक में तेजाब डालता हूँ, लेकिन आपकी थोड़ी अलग हो, बंदे को विश्वास कहते हैं, पर कोई भी मुझ पर विश्वास नहीं करता, है आप दिन भर आरती उतारते रहोगे, चलो अंदर चलो, आओ भी, आया भाई साब, क्या भाई, इतना सूखा सूखा वेलकम स्टार नहीं है क्या, स्टार नहीं हम सिधा खाना खाते हैं, मैं खाने की बात नहीं कर रहा, पीने की बात कर रहा, भाईया, यह मेरी बहन प्रिया प्रवीन. आई, प्रिया. आई, आई, प्रिया. ज्यामनी में इंग्लिश पढ़ी है. अरे नहीं भाईया, मैंने साइकॉलिजी की पढ़ाई की है. तो वह भी तो इंग्लिश में पढ़ी होगी ना? अरे? अचा इन भाई साब का नाम विश्वास है. यह दुगल साब के… जासूस हैं. हर किसी को मैं सूं के जान जाता हूँ. बटा, प्रवीन पहली बर आया, जा उसे अपना घर दिखाओ. हाँ, क्यो नहीं? आओ. वान मिनिट. क्या हो रहा है वहां पर? यहां जो हो रहा है आपको बता नहीं सकता. आप भूल गया, आप ही ने कहा था किसी को बताना मत. अगर मैं आपको बताऊंगा तो आप किसी और को बता देंगे. इसलिए आपको नहीं बताऊंगा. तेर से बखबख शुरू, काम कहां तक पहुंचाओ. नर्सिंग की बहन बहुत प्यारी है, सर. अगर आप अपने लड़के के लिए उसे पसंद नहीं करते, तो मैं उससे शादी कर लेता हूं. और हनीमून के लिए यूगांडा चला जाऊंगा. वो भी आपको बिना बताए. शकल देखी है. सॉरी सर, बीच में कोई आ गया था. उसे मैटर पता नहीं चले, इसलिए मैंने टॉपिक बदल दिया. ए चंदू. मेरे ही घर पे मेरे आदमी पर हाथ उठाता है तो. तो क्या मैं आपकी औरत हूँ? फाइट सिन में मुझे अकेला वहाँ पर छोड़कर चलिया है. ए चंदू असली हिरो है तू. भाई आपकी नजरों में अगर ये ये हिरो है तो मैं क्या विलन हूँ? हाथ यार हाथ में लेकर चलने वाला हिरो नहीं होता जो अपने हाथों से लड़ता है वह चलने हिरो होता है, ये है बो हिरो खड़ा सलम हाई क्या मैं उम्मीद कर सकता हूँ कितन खुआ बढ़ेगी यह लोग सिर्फ बैट बैट के पगार खा रहें मेरी मानों तो सिर्वी ने एक वक्त का खाना दू मेरे पंच में क्या मेरे आवाज में भी तम है यह लोग मेरे आगे बाड़ी खाव है यह दोसी की आवाज है क्या हुआ एक मिनट मैं भी आया यह वही आवाज है मैं भूल नहीं सकता वही आवाज है वही आदमी है यह यह कौन बात कर रहा था क्या हुआ प्रवीन मैंने अभी उस डॉन चंदू की आवाज सुनी मैं उसे ठीक से देख नहीं पाया लेकिन सबस्क्राइब उसके बात करने का सवाल ही पैदा नहीं होता यह तो पैदाइशी गुंगा है क्या ? तो मैं आवाओ इसकी उनी थि जिसने इसकी दुलाई की थी इसने सिर्फ उसकी ऑवाद सुनी थि उसकी शकल नहीं पहचानता लेकिन आवाद आपना प्रवीन ग्रेट है, ऐसे भी चंदू का मरा हुए तो बहुत दिन हो गया है अरे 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 बात को समझ परणा गड़बड़ हो जाएगी यह सुनकर तुझे क्या हो गया अरे वो चंदू भूचाल के हाथ से मरा मेरे हाथ से नहीं इसी बात से इस दड़के को तनी क्रोल है प्रवीन, तुम गुआ कब जा रहे हो आज शाम कोई एक सब्ता में आ जाओंगा छोड़न बनी उस है यह सच में गुंगा है क्या आपकी कज़़न अरे कालिया विश्वास जी कोनका कमरा दिखाओ कमरे में नहीं रहता, बंगला बुक करो, क्योंकि कमरे में मेरी कमर दुखती है आपकी मदद के लिए कोई चाहिए तो इसे ले जाएगे यह नहीं चाहिए, इसे बहुत खुजली है इसे लेके जाता हूँ, चलेगा ना अरे भाई सब ये गुंगा है, ऐसे पढ़ना नहीं आता, लिखना नहीं आता, किसी काम का नहीं है ये तब तो मुझे यही चाहिए, ज्यादा पढ़े लेके लोग हानी कारक होते है ए मोती, कम आउ तो टर्गी लगता है कहीं विश्वाज को संदेह तो नहीं हो गया ए कालिया, जरा सामने आ वो प्रवीन भी यहां आने वाला ये बात तु चंदु को पहले से बता नहीं सकता था क्या वो समझदार है, इसलिए उसने किसी तरह से बात को संभाल लिया वरना आज पूरा भाणा पूर जाये, पूर जाये सामान लेकर लेकर आजा वाटतालाप येंट्र वो भी तेरे पास तु तो गूंगा है ना बात कैसे करेगा जारो में सामने वाला बोलता है और तु समझ लेता है, ओके ओके और मैं तुछे कैसे बात करूंगा क्या कर रहा है फोन रख एको हो रहा है तु सही है बाप आउटगोइंग की जरूरत नहीं, इंकमिंग का रेस्पॉंस नहीं मुबंद, कान तो पहले सही बंद है, चलाजा बैट जाए आपके दाल में मैं क्या से बैट सकता है चलेगा, बैट जाए अबैट ना ये बता, प्रिया का बॉइफ्रेंड है कोई बाबा क्या मतलब? कोई है नहीं या नहीं है कोई मतलब नहीं है सच बोल रहा है प्रिया अंगार है वो, छोने से जल जाएंगे तुने मुझे यडा समझा है ये, मैं तेरी मालकीन को फायर गलव्स पहन के फिर हाथ लगाऊंगा समझा उसके बारे में खुल के बता एक मिनिट या, ठेक इट अब बाव, और भी देन खीच के दूँगा अब बता, छक्कर है न उसका तो फिर तु मुझे क्यों बता रहा था कि वो सती सावित्री है तू तो जूट बोलने वाला गूंगा है कितने दिनों से टांका भीडा है क्या हुआ, साब बिच्छो सूँगा हेलो कितने दिनों से उसका चक अच्छा समझ गया यह ले एक दो दिन पर रहा रहा है मतलब बहुत दिनों से है क्यों कहा मिलते है अब बैटरी खतम हो गई क्या अब तू तो नेता से भी बड़ा लॉल्ची है यह ले अब तो बता अरे यह पागलपन क्यों कर रहा है आजगा अब समझा मतलब वो डिसको में मिलते है वेरी गुद कौंसे डिसको में पर एक से जवाब देना ऐसी गुड़वा चाले क्यों कर रहा है सीधी तरह से जवाब देना ऐसे टाच क्यू ओ टाच डिस्कों में मिलते हैं बहुत बढ़िया चल बैचा वेरी गुड वेरी गुड बेटा मैं कुछ दे रहा हूं इससे तेरी जबान खुल गाएगी नाव गो टॉमी पीछा था लेना मेरे बारे में ऐसा सोचा नहीं था ना मैं ऐसा ही हूं कोई नहीं समझ सकता मुझे मैं हूँ विश्वास जिसका कोई नहीं करता विश्वास अच्छे क्याम करता मैंने तुझे जो सौ रुपए दिये हैं जरा उससे साबून लेकर आ मुझे कपड़े धोने ओके होई तसक्म में बंठन कर आ जाओ मैं तुम्हे वही पर मिलूंगा जानू अधिफेआदोमि। आपको देन्स एपके li आपको तोधाइब क्या हैjust अगर तूने डान्स किया तो तेरे घ्टने की कटोरी बाहर निकल दान्स करने लगेगी तू मेरी चड़ी बन्यान मैं जा कराता हूं आब बाब बाब चल अधर हें बाहर मत ल facあ डाण्स बाब डान्स बेभी डान्स बाब नहीं जुबिंगा दिखाई देता सॉरी धक्का लगता रहेगा अच्छा जब तितली यहां आ गई है तो तितला भी जरूर आता ही होगा कहीं यह वही तो नहीं है यह गूंगा तो बोल रहा है तुम्हें बिल्कुल भी चिंता नहीं हो लिए चंदू मेरी शादी कर दिन कितना पास आगी और तुम्हें कोई रात है रंगीन मामला है संगीन ज्यादा मत सोचो मेरे दिल में तुम ही हो ओके अब पियोगी ओके आज तो टली होई जाए है क्यों बे इधर कैसे आया गामचा किसका है कपड़े कहां से चुरा है और ससूर केनाथी तू बोलता भी है क्या मैं गुंगम हम मन में जिलाते तो भी आवाज बाहर तक गुंचती है नहीं दरसल तुम्हारे जैसा एक और निरित्यकुंड से निकाल को अभी पता चल जाएगा अ अ कहा है तू अबंबंबंबंबं और और रहुंग मैं गंटे मैं आ जाए अज तो बाल बाल बच गया मुझे नहीं हाथ दोने आप धोलो, मैं क्या रहू? ओ, क्या बात, यह लड़की तो बहुत ही अड्जांस लगती है क्या भाई, पत्नियों की तरह खिड़की पर मेरी रहा देख रहे हो क्या भाई क्यों रहे, साथ नहीं लेकर गया इसलिए तुझे दुझे दुख हुआ क्षमा करना बेटा, दरसल शहर में तुझ जैसा ही और आदमी घूम रहा है एकदम सेम टु सेम इस पर थोड़ा विचार कर उसने अगर खून किया तो इलजाम तेरे सर पे आएगा वो तो मैं शाणा हूँ, इसलिए मार खाके पता लगा लिया कि वो गूमगा रही है एक मिनिट रूप सर जल्दी बताओ काम कैसे चल रहा है मैंने पूरी इंफरमेशन निकाल ली है, उस लड़की का चक्का है मतलब उस नर्सिंग के बच्चे ने मुझे धोखा दी हाँ सर, बताइए मुझे क्या करना है तुम कल वापस आजाओ ओके सर चंदू, अब तक फोन नहीं आया दुगल के फोन में जरूर बैलेंस नहीं होगा इसलिए अब तक फोन नहीं किया भूल जाएए जीजू, देखना उसका कोई फोन मोन नहीं आने वाला है साले, सकारात्मक बात नहीं कर सकता क्या धर्ती के बोज अगर घंटी बजी नहीं तो चपल से मेरे कान के नीचे बजाना घंटी बजी अब रुप बजाने देख कान के नीचे शान्तम, पापम, अति उत्तम, वड़कम, उत्तपम, मेरा मतलब दुखल है, दुखल हलो दुखल सार पुचाल, तुम्हारी बात सच निकली उसकी बेहन का किसी और के साथ चक्कर है इतना ही नहीं सार वो दोनों जल्दी ही भाग के ब्यार रचाने वाले है व्याह के लिए मैंने एशिया के टॉपमोस बिजनसमेन, व्याइपीज, पॉलिटीशन्स को नियोता भेज दिया है मेरा मान सम्मान सब के सामने दाव पर लगाना मैं नहीं चाहता उसके कारण मेरी प्रतिष्ठा को धक्का लग सकता अब भी कुछ नहीं बिरणा है सार, अगर आप कहें तो उसी दिन उसी मुर्थ में ब्याह हो जाएगा कैसे? कैसे? आपकी बेहन, जमनी, जमनी दुगल साब, मेरी बेहन भी उस नर्सिंग की बेहन की तरह जर्मनी में टिकी हुई है सुन्दर है, समझदार है, पढ़ी लिखी है और उसकी बेहन से बहुत ज्यादा टैलेंटेड है अगर आप उसी मूर्थ में मेरी बेहन से आपके बेटे की शादी कर देते हैं तो नर्सिंग के मुँपे खली का जूता पड़ जाएगा क्या खयाल है हुजूर? मुझे मनजूर है, तुम्हारी बेहन से मेरे बेटे का ब्याह उसी दिन होगा तब तक उस नर्सिंग को इस शादी की भनक तक नहीं लगनी चाहिए नहीं लगेगी, तुम तैयारियां शुरू करो ओके सेर, बद दुकल का संधी बनने जा रहा हूँ यह सब तेरी आइडिया की बदावलत है यार, तुरो तो मेरी लाइफ बना दी क्या बात है भया, क्यों इसना नाच रहे हो अरे विर गुडिया, अब तु कोई छोटी मोटी स्ती नहीं रहे गई तुकल की बहु बनने जा रही है हाँ हाँ वही, जो इंडिया की टॉप टेन रहीजो की कैटेगरी में आता है पेरा पाइमेट जेंट होगा भले किता भी नाच रो, कूदलो ये शादी नहीं होने वाली, ये लीजे लगादी परोती अरे, आपको कैसे पता चला रहे है मता चल गया मुझे, जावाद, फुट ये किसका दिमाग है मेरा प्लाइन नहीं था, वो सब छोड़ो, अब इस मुसीबस से तुम मुझे कैसे बहा निकालोगी, ये बताओ कौन सी टाचनी से कौन सा फुगा फोड़ना है, मुझे पता है अलो तबहले वाला यादों बोल रहा हूँ, दो महीने से पैसा बाकी है अरे दुगल भाई, कौन बोल रहा है तेरी होने वाली बहु का, ओ चुखा आशिक बेटा दुगल, अपने बेटे का मेडिकल करवा, उसमें कोई कमी है क्या आशकल की लड़किया, पहले से एंगेज होती है तुमारे होने वाली बहु का, पौने तीन साल से मेरे साथ चकर चल रहा है और हाँ, तेरे आसपास इतना स्टॉक मौजो देना, उसमें से कोई पसंद नहीं आ रही, खुद रखेगा तो किसकी बहन की शादी की बात कर रहा है, मेरे बेटे का ब्याह भुचाल की बहन के साथ होने जा रहा है अवे, उसी के बारे में बारतालाब कर रहा हूँ, भुचाल की बहन, दिप्ती, मेरी कुची-कुची है तु सच बोल रहा है, इसकी गैरेंटी क्या है कैरेंटी मांग रहा है को, इलेक्ट्रोनिक जामान खरीद रहा है क्या, दिप्ति का बॉइफ्रेंड होने के नाते, ये शादी मुझे मन्जूर नहीं, छपे काड फार दे क्या ये योजना काम करेगी चंदू? अगर मेरे प्यार में एक प्रतिशत की विस सच चाहिए, तो उस कार्टून के फोन की घंटी बजेगी हेलो, तुम कहा हो विश्वास, अभी हवाई एड़ा पहुचाऊं सर, बोर्डिंग पास बनवा रहा हूँ, जो बोर्डिंग पास बना रही है, पर मैं आपको बताओंगा नहीं सर, जल्दी से फाड़, वस्तर फाड़ूं क्या, अरे ड्रेस की बात नहीं कर रहा, बोर्ड वाई फ्रेंड के बिना नहीं, जो बोला है कार, ये शरीफो जैसे कपड़े पहन कर बड़ा अजीब लग रहा है बाई, बॉबी, जो महमान आ रहे है, वो दुगल साब के खास है, इसने सब उनके सामने बहुत शराफत से पेश आना ठीक है, समझ गया ना, ये, ढोल बजा है का है क्या, हुद का है, शादी की खरीदारी के लिए असिस्टन चाहिए, ये, मेरा साला बहुत कामका है, ये भालू मुझे पसंद, तो फिर बॉबी को रख लीची है, ये गुंगा तो नहीं, मैं बोल सकता हूँ, गुंगा क्यों, गुंगों के साथ बात करना अच्छा के लिए सुनते ही चेहरा कैसे खिल गया, मतलब कंफर्म है, मेरा प्रबंदु क्या है, ये आपका है, हम आरेंज कर देंगे, नो, नहीं, मैं यहीं रहूंगा, पास रहकर तैयारिया अच्छे से होंगी, आप यहीं रहिए, काल जीजु करीबों में भोजन बाटने माने, आ मिला दिया, दो डाली है, कम लग रही है, मरने के लिए दो बुंद काफी है, जो जहर मिलाया है, उसकी बात कर रहा हूं, आपकी चाय में नहीं, पापी सास, सीरियल में एक बंदा हमेशा अपनी नाग दूसरों के मामले में गुसेरता रहता है, आपको देखा तो याद आ जब तक शादी नहीं हो जाती है, सीरियल देखना बंद कर दो, उससे अच्छा शादी पोस्पोन कर दो, इनकी शादी नहीं हुई क्या, हमारी शादी तो कब की हो जुगी है, बहन की करने, ओ, बहन की शादी, फोन आ गया, ये लो, पी लो, येस सर, थुचाल के घर पूपू इपू ये किमभी ये क्या हो रा इस वक्त् bricks? योगा इस जांपि? मेरी कुंडली में यही समय लिखा है कैशानी तो नहीं नखुक ऑषानी नहीं हो गया नहीं हो गया फैले आप जाहिए न हुआए पिर से हो गा पानी चाहिए ठा आप के रूम्हें हो गा चुहा चुह पी गया है श्रीमती जी पानी ले क्या हो ज़रा शीतल जल लाना अब सोजाई अब अब बस भी करो ना कोई हमें देख लेगा कोई देखेगा कैसे कुछ देखेगा यह नहीं कौन है वहाँ चिपकली होगी आवास तो चिपकली की यह यह चिपका चिपकी बाद में पहले यह बताओ तुम तो जानते हो ना दुगल के बेटे से मेरा ब्या तय हो चुका है भाईया ने तय किया है इसी खुशी में मैंने 10,000 की FD किया क्या तुम ऐसा होने दोगे तुम बाप बेटे का सफाया करना मैं दौलत का कोंगा पर यह मत भूजाना मेरी कोग में जो बच्चा पढ़ उसके बाप तुम हो चंदू चंदू कोई हमारी बाते चुपके से सुन रहा है क्या नेवला होगा जानू हमारा जो बच्चा पैदा होगा वो दुगल के वंच का वारिस बनेगा पगली हमारे बच्चे के डिलिवरी बड़े हॉस्पिटल के बड़े बड़े बैट पर लवी केस में अंदर करा दूँगा लेकिन चंदू उन्हें इस तरह से दोका देना ठीक होगा क्या अब दोके बास को दोका देना दोके का अपमान कभी नहीं होता है अब तु मुझे दोका मन दो चिपकली के जैसे चिपकरा है पर शादी के बाद मेरे बेड रूम में आओ क्या कह रहे हो उस लड़की से प्रवीन की शादी हुई न तो दहेज में पच्चा भी फ्री आएगा विश्वास मेरा विश्वास कीजिए बच्चे का नामकरण भी हो गया है चुकद्दम पांडे खाबर तो पक्की है न एक और सच बताऊं सर दोनों डॉन की बहनों को प कुमने से बिनन मिलेगा ठीक है मेरे वहाँ आने तक तुम बहुं रुको रखता हूं हाँ आजा पो हाई कैसे हो हाई क्या हई क्या हुआ कोई जरूरी काम था क्या बताताता हूं कोई और भी आने वाला पर तुझे तो पता ही है कि हम दोनों के भाई एक दूसरे के शत्रू हैं, क्या करें? क्या बात है राम, इतनी जल्दबाजी में क्यों बलाया? तुम चंदू से प्रेम करती हो? अहां, बिल्कुल, यह तो तुम अची तरह से जानते हो. और तुम? तुम्हारा दिमाग खराब है, क्या? इससे क्यों पूछ रहे हो? एक मने शानत रहो, करती हो या नहीं? हां, मैं भी करती हो. अरे यह कैसा पागल बने, तुम तो सब को चांगी हो. तो क्या हुआ? एक सेकिंड, सब कुछ तुमारे सामने ही हुआ था ना? चंदु ने कभी तुमसे प्यार किया ही नहीं है, तुमसे ही प्यार करता है, तुमसे प्यार करता है, और इससे का कि इससे प्रेम करता है, तुम दोनों के भाईयों के साथ राजनीती खेल रहा है, अपने जीवन को खत्रे में डाल रहा है, क्या क्या सच बताओ तुमें, व मुझे कुछ दिवस पहले ही पता चला और वो क्या है देखिए अगर सुधार नहीं हुआ तो अपरेशन करना पड़ेगा ठीक है डॉक्टर यह क्या अपरेशन करना पड़ेगा मुझे बहुत बहल लग रहा है तुम चिंता मत करो मैं सब संभालूगा और कित्तों को संभालो ले अर यह क्या इसे भी फासा है क्या तिपते क्यों जवाब नहीं है यह क्या बोलेगा उस से प्रेम का नाटक किया मुझसे जी नहीं बर तो पिर इसके पीछे पर बढ़ गाई अरूं से ही जी भर गया तो तीसरी को फास रहे हो चंदू ये क्या कर रहे हो तुम चुप रहो दीदी मुझे उन्होंने स्कूल में भरती करवाया सारा परिवार मुझे प्यार करता था डॉन चंदू डीदी अब वो लोग यहां नहीं रहते कुछ साल पहले ही यहां से चले गए चलते हैं चाचा जी के मालिक के बेटे नर्सिंग और भूचाल अच्छे दोस्त थे एक दिन नर्सिंग की नजर मेरी दीदी पर पड़ी दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे यह पसंद की हवा धेरे अधेरे प्यार की आंधी बन गए लेकिन जब जब नर्सिंग के पिता शादी तोडने का मंसुमा बनाया और शादी के एक दिन पहले नर्सिंग के पिताजी ने पहले तो शादी के लिए हां कर दिया लेकिन आप तुम दोरों को अलग करना चाहते हैं वो हर हाल में तुम दोरों की शादी तोड़ने वाले, लेकिन नर्सिंग ने तैक किया है कि वो आज राती मंदिर में तुम से शादी कर लेगा, तुम्हें ले जाने के लिए मुझे भेजा है, अभी तुरंट चलो, इस तरह जूट का पांसा फेकर उसने घिनोनी चाल चली, कोल्डरिंग में नशे की ओशदी मिला कर उसने मेरी बहन को बिलाई, ये सब जूट है पिताजी, भुचाल को अपना दोस्त बोलके तूने ही उसे सर पे चढ़ाया था, मालिक, भुचाल मेरी बेकी को लेकर कहीं भाग गया है, ये नहीं हो सकता, मालिक, भुचाल और इनकी लड़की दोनों बस से भाग रहे हैं, ए भुचाल, भाई मुझसे घल्टी हो गई, माप, अरे तुम यहाँ, तुम तो मंदर में मेरी रहा देख रहे थे, मेरी बात तो सुनो, मच जाओ, तर्षे, तुम ने मुझे छोड़ दिया, मेरा क्या होगा, दीदी सद्मे को सेहन नहीं कर पाई, और गर्ब में बल रहे बच्चे के साथ, अपने प्राणों की आउती देने तयार हो गई, मुझे छोड़ कर मच जाओ, यह सब क्या होगा है अबिश्चु, बाबा, दीदी को गलंकित करके, उस पांडूरंग ने हमें गाउं से बाहर निकाल दिया, मेरी बहन के साथ शड़ियंतर रचने वाले भूचाल को, और मेरी बहन को तड़पता छोड़ कर जाने वाले नरसिंग को, सबख सिखाने के मैंने सौगंत खा ली, बुचाल की गल्ती की वज़ा से, आज यह अनाद बनकर जी रहा है, और उस सदमे की वज़ा से, चाचा जी के प्रांट जाते जाते बचे, दिप्ती, मैंने तुम्हें कोई धोका नहीं दिया, तुम्हें सच्चे रिदय से प्रेम करता है, प्यार को पाने के लिए प्यार का नाटक किया, मुझे एक्षमा कर दो, उसकी जरुरत नहीं, असल मैं मुझे तुम्हें धन्यवाद कहना चाहिए, ये सब तु तुम्हें मेरी भावी के लिए ही किया है, चन्दु, आज से मैं भी तुम्हारा साथ दूँगी, चन्दु, पहले क्यों नहीं बताया, जो कुछ हुआ उसे भूल जाओ, हम सब ये जगा छोड़ कर कहीं और रहने चले जाते हैं, नाई दिदी, उन्होंने तेरी जिंदे की बरबाद की, मैं उन्हें नहीं छोड़ूँगा, तुम्हें न्याय दिलाने के लिए, मुझे अन्याय भी करना पड़ा, तो करूँगा, नरसिंग, तुम्हारी बेहन चंदू से प्यार करती है, ये जानते हुए भी, उसे मेरे बेटे के गले में बाढ़ना चाहते हो, ये सब छूट है, दुगल साब, ये बात आखको जरूर भुचाल ने कही होगी, ए, सिर्फका नहीं है, साबित करके बताया है, तुझे तुम्हें? रको, भुचाल, नरसिंग के बेहन उससे प्यार करती है, ये तुमने थाबित किया, लेकिन उसी चंदू ने तुम्हारी बेहन को प्रेगनेंट कर दिया है, ये बात तुमने भी मुझसे छुपाई, ये सब छूट है, दुगल साब, ये सच है, दुगल साब, जो जाल इसने मुझे फसाने के लिए फेका, उस जाल में ये खुद ही फंस गया, बस, शिकार तुम्हारी बेहने नहीं हुई, शिकार मेरा बेटा हुआ है, सच्चाई क्या है, मुझे अभी जानना है, जल्दी से उस चंदू को बुलाओ, सच्चाई सामने आ जाएगी, ये बात आपने बिल्कुत सही कही दुगल साब, अभी चंदू को बुलाता हूँ, दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा, इनर्सिंग भला चंदू को कैसे जानता है, सारे फसाद की फसल उगाने वाला यही है, इसकी चाल और इसका चेहरा इसके चरित्र से मेल नहीं खाता, सर, वो हमारी तरफ ही आ रहा है, उसने हरी कमीज पहनी है, श्वास, कॉमेंटरी बंद करो, मैं देख सकता हूँ, वो क्या है सर, आपको खबर देने की आदत पर गई है, सॉरी सर, बताओ, तुमने जिससे प्यार किया, वो नर्सिंग की बेहन है, ये जंदू, इस अकल के अंदे को बता के किस तरह तुने पासा पढ़ जा, ये लोग कह रहे है, मेरी बेहन प्रेगनेंट है, ऐसा हुआ तो मेरी इंसक मिट्टी में मिल जाएगी, ये मेरी बेहन की सिंदेगी का सवान है, जो सच है वो बता, और तो डर्मत, ये नर्सिंग भाई तेरे साथ कड़ा है, बिंदास बोल, सर, ये तो वही गुंगा है, अब ये कौन है, मतलब एक शकल के दो आदमी है, सर, दूसरा वाला बहुत डेंजर है, सर, तू चुप बैठ, मुझे और गंफ्यूज मत कर, नहीं, सर, मुझे कुछ काम याद आगया, घर जाओं, सर, चंदू, मैं तमारे आगे हाथ चोड़ता हूँ, मेरी बेहन के जिन्देगी बरबाद हो जाएगी, सच बोल दे, भाई, तू चाता है, मैं सच बोलू, तो तुझे भी सच्चाई से परदा उठाना होगा, दिदे, शर, ये नए क्यरक्टर्स कहां से आ रहे हैं, शर, पहचानाई से, तुम दोनों के बीच में नाजाई संबन्द है, ऐसा क्याकर, तुमने इसके चरित्र पर दाग लगाया था, याद आया तुझे, चल सच्चाई से बरदा उठा, उसके बाद तुम भी सच बोल दोगे न, पहले तुम सच बता, तुमारे पिता जी ने पैसे देकर, मुझसे ये नाठक करवाया, लक्षमी बहुत अच्छी है, मुझसे घद्दारी की तुने, रुकचा, इसमें तुन दुनों बराबर के गुनेगार हो, दुनिया की बातों में आकर, तुमने मेरी बहन को दुद्कार दिया, उस दिन सिर्फ मेरी बहन के नहीं, दो सिंदगियां हुजड़ने वाली थी, जब तुमने उसका हाथ छोड़ा, वो माँ बनने वाली थी, हाँ भाया, यह आपका ही बिटा है, लक्षमी, मैं इस लाइक भी नहीं रहा कि तुमसे बाफी मांग सको, फिर भी मुझे माफ करोगी ना, साहिप, बिछना परिवार दोभारा मिल गया सर, मुझे जोर से रोना आ रहा है, तो उनके कंदे पे सार रखके रो ले, भाया, मैं प्रेग्नेंट हु, यह बात सुनकर आप कितने दुखी हो गए, लेकिन उस समय, आपने एक प्रेग्नेंट औरत को धोका दिया, क्या यह गलत नहीं है? हाँ, बेहना, लक्षमी, मुझे माफ कर दो, ए चंदू, असली हिरा है तू, आभार, जी-जाजी, खिला बंकर, खताम करो तुम्हारी मेल मिलाब की नौटंकी, यह सब देखने के लिए मैं यहां नहीं आया, तुम लोगों का सत्य क्या है, यह जानने आया हूं मैं यहां, कौन सा सत्य है, डॉन चंदू कहा है, वो तो कपका मार चुका है, इस नहीं मारा था उसे, डॉन चंदू यहां मेरी आँखों के सामने खड़ा है, और कह रहे हैं उसे बाती है, इस नहीं यह कैसे जान लिया, मैंने, आ तु गर्ल, तेरे बेटे की धुलाई करने वाला डॉन चंदू मैं ही हूँ, चल गोली चला, तुझे मारने के लिए मेरी पिस्टॉल की एक ही गोली काफी है, लेकिन तुझे इतनी आसान मौत नहीं दूगा, तुझे तरफा तरफा कर मारूगा, आ जाओ, नाम के आगे डॉन लगाने से कोई डॉन नहीं बन जाता, ये असली डॉन है, और ये तेरे टुकडे टुकडे करने के, इसे कोई भी जोड नहीं पाएगा, अज तो मैं सारी भडास निकाल कर रहूँगा, अबली क्या बोलती, इस टकले को धुग क्या पहले, तेरा क्रिया करने आया हूँ, दिखावे पे मजजा, मैं तो जैसे लुच्चे लफंगे के लिए यम्राज बन गया हूँ, अगर तुझ में हिम्मत है ता मुझसे भिड़ के दिखा, आजा, अजा, अरे सुनो चंदू, अरे सुनो डॉन साले साब, देखो मैं चाहता हूँ के तुम इन सब के चेहरे का रंग लाल कर दो, तुम ये कैसे करोगे मैं नहीं जानता, लेकिन तुमारी चीक से इनकी पैंट के लिए गुरूँ जाएगे, दॉन, चंदू, अरे सुनो, जिर NEW अरूँ जलिए! इनले फिर यासे कर दो, जलिए! ठाइ! जिर पहीं ज FIR הנजा! कर दो कर दो ऑेजो कर तो अअ वदू कर दो क्वारe की ओूंग आजा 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 अवे लगता है इडली सामबार खाकर तुझे बदस्मी हो गई है ला मैं मुक्का मारकर उसे बच्छा देता हूँ बहुत बड़ा डॉन है तू अचमी लिए एं अचमी अचमी दें नुकी होगे तू तोनेट पे बॉड़ी की सिखाई हो गई, अब मजा आएगा आवे न लेटो आन तुम लोग सरकार पर बोज हो तुझे जेल बेज़कर हम अपने टेक्स की बरबादी नहीं करेंगे यहीं करेंगे तुगल चाचा, शो कैसा लगा? बहुत बढ़िया मेरे साथ काम करो, तुम्हें इंडिया का डॉन बना दूगा अगर इस बुड़ापय में तुचाता है कि तेरे हाथ पर सलामत रहे तो एक काम कर, दुबाई जाकर अपनी सारी दॉलत दान कर दे और घर-घर पेपर बेच कर इमानदारी से कमाना शुरू कर समझ गया आपकी आग्या सराखों पर डॉन चंदू बाए अब तू सुदरने का क्या लेगा डाउन की पोस्ट चल निकल, निकल तम्हारी योजना तो काम कर गई छोड़ासा प्रश्णा है पूछना, वो गूंगा कहा गया सिर्दी की बार इसी सवाल से कंफ्यूज रहेगा झाल